Hello everybody, welcome to Ashish Singh Lectures. I am Madiha Khan, your friend who is here to help you with your English language. तो आज की क्लास में हम क्या करने वाले हैं, आज की क्लास में हम Jharkhand Board के बच्चों के लिए स्पेशल क्लास कर रहे हैं, जिसमें हम, क्योंकि ऑब्वियसली तुम्हारा पेपर आने वाला है, तो उससे पहले क्या करना है, हमें पेपर सॉल्व कर लेते हैं, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि पेपर किस तरीके से सॉल्व करना है। मैं आपको ऑलरेडी स्ट्रेटजीज़ वगैरह बता चुकी थी पहले भी कि भाई पेपर किस तरीके से, अ, सॉल्व करना होता है और उसके आंसर्स कैसे करने होते हैं, जब हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स वाली क्लासेस अभी की थी रफ्तार में। ठीक है, तो आ जाओ पेपर कैसे सॉल्व करते हैं, पेपर पैटर्न किस तरीके से आता है, वो सारी चीज़ें हम जानेंगे आज की क्लास में। तो आ, जो रिसेंट पेपर था अभी हमारा, जो प्रीवियस ईयर वाला पेपर था, आज हम वही सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, तो आ जाओ इसको स्टार्ट करते हैं। तो भाई अब जो पेपर है, तो पेपर में क्या होता है, पहले इंस्ट्रक्शंस बहुत ज़रूरी हैं आपके लिए पढ़ना। ठीक है, ऐसा नहीं कि आपने पेपर लिया, पेपर लेने के बाद आप डायरेक्ट जो है क्वेश्चन आंसर्स करना शुरू कर दो, नहीं, पहले एक बार तो आपको इंस्ट्रक्शंस पर नज़र ज़रूर डालनी है। ठीक है, तो आ जाओ आज अच्छे से इंस्ट्रक्शन समझ लेते हैं, ताकि उस दिन आपको इतना ज़्यादा अपना टाइम वेस्ट ना करना पड़े, क्योंकि अगर आज समझ लोगे तो बस जल्दी जल्दी उस वक्त आपको इंस्ट्रक्शंस पढ़ने और आपको ये सब क्लियर रहेगा, है ना। तो भाई हमारा जो पेपर होता है वो होता है तीन घंटे बीस मिनट का। ठीक है, तीन घंटे बीस मिनट का पेपर होता है हमारा, पता है आपको। ठीक है, उसके बाद इसमें दो पार्ट होते हैं आपके पेपर, जो आपकी जो क्वेश्चन बुकलेट आपको मिलती है उसमें दो पार्ट होते हैं, पार्ट ए और पार्ट बी। ठीक है, पार्ट ए जो है वो काफ़ी इजी है क्योंकि उसमें MCQ type question and answer आते हैं। तो आपको क्या करना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है कि भाई आप है ना एमसीक्यूज जितने जल्दी हो सके उतनी जल्दी निपटा लो। ठीक है, क्योंकि आपको एक जो है पर्टिकुलर, अ, स्पेसिफिक टाइम दिया जाता है कि भाई इतने में आपको भी ये वाली जो बुकलेट है ये लौटानी है, है ना। ये जो आपके मतलब जो भी आपने आंसर शीट आपकी भरी है, ओएमआर शीट आपको जो दी जाएगी वो इतने समय के लिए ही आपके पास होगी और उसके बाद फिर वो टीचर ले लेते हैं। उसके बाद फिर आपको क्या होता है, अ, नेक्स्ट वाली आंसर शीट दी जाती है जिसमें आपको फिर सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आंसर्स करने होते हैं। तो आप ये बिल्कुल भी ना सोचें कि भाई ना एमसीक्यूज जितने आ रहे कर लेते हैं फिर सब्जेक्टिव, नहीं, एमसीक्यूज आपको सबसे पहले करने हैं क्योंकि आपको एक स्पेसिफिक टाइम लिमिट दी हुई होगी, टाइम पीरियड दिया होगा, इसके अंदर आपको उसको अच्छे से सॉल्व कर लेना है। ठीक है, तो भाई आपके पार्ट ए जो है is of MCQ type, forty questions होंगे इसमें। ठीक है, फोर्टी मार्क्स के होंगे, मतलब वन मार्क ईच होते हैं इसमें। ठीक है, और आपको जो है आंसर शीट और ओएमआर शीट दोनों अलग-अलग से दी जाती हैं। ठीक है, part A has to be answered first from, अब जो भी आपका टाइम है, सपोज करो आपका पेपर दो बजे वाली शिफ्ट में है, सपोज करो सुबह वाली शिफ्ट में, तो वहाँ से लेके डेढ़ घंटा आपको दिया जाता है, मतलब आपका पेपर जो है वो कितना है, तीन घंटा बीस मिनट का है ना, तो आपको डेढ़ घंटा जो है अपनी फर्स्ट जो चालीस क्वेश्चन है उसके लिए दिया जाता है, ठीक है। बट ऐसा नहीं कि आप वो डेढ़ घंटा सिर्फ इसी में ही यूज़ कर लो, क्योंकि देखो ये तो एमसीक्यूज़ है, आगे सब्जेक्टिव में आपको लिखना बहुत पड़ेगा तो डेढ़ घंटा कम पड़ेगा। तो जितना जल्दी हो सके, हड़बड़ाहट में नहीं, बट हाँ अच्छे से समझ के, और एमसीक्यूज़ है, ओएमआर शीट भरने में इतना टाइम नहीं लगता, तो आप इजीली जो है जल्दी से इसको कर सकते हो। सिर्फ चालीस क्वेश्चन है और अगर अच्छे से बच्चे ने पढ़ा है, स्टोरीज़ वगैरह जैसा मैंने आपको बोला याद रखनी है, तो बहुत ईजीली आपका काम हो जाएगा, ठीक है। ओएमआर शीट पहले आपको फिल फिल करनी है, मतलब चालीस जो आपके एमसीक्यूज़ है पहले वो करने हैं आपको, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना। पार्ट बी जो है वो आपका सब्जेक्टिव टाइप होता है, इसमें भी आपका चालीस, मतलब टोटल कितने मार्क्स का पेपर हो गया आपका, अस्सी मार्क्स का पेपर आपका हो जाता है, ठीक है। चालीस क्वेश्चन, चालीस मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, और फिर ये आपको दूसरे उसमें दिया जाता है, ठीक है। कैंडिडेट्स के take away the question booklet after completion of the examination. वही तो सिंपल सी बात है कि भाई हाँ आप अपनी बुकलेट अपने पास रख सकते हो, ठीक है। आप देखो आपका जो पहला सेक्शन है वो होता है एमसीक्यू टाइप का, इसके लिए कुछ आपको अलग से रूल्स दिए गए हैं, वो भी एक बार देख लो जल्दी से। Carefully fill up the necessary particulars on the OMR answer, answer sheet. देखो हमेशा पूरा जो भी डिटेल है आपका, जो भी एडमिट कार्ड है वो सामने रखो, है ना, सारी चीज़ें अच्छे से, ठीक है। और एक और बात बताऊं मैं आपको कि हमेशा जो भी आपका, क्योंकि क्या होता है ये जो बोर्ड वाले पेपर्स होते हैं इसमें आपका नंबर काफ़ी, मतलब रोल नंबर जो होता है वो काफ़ी बड़ा आता है, मतलब लैक्स में चले जाता है ना, तो आप उस वक्त कंफ्यूज ना हो। उसके लिए क्या करोगे आप, घर से ही पहले अपना जो नंबर है ना उसको याद कर लो कि हाँ भाई इसको किस तरीके से इंग्लिश में लिखना है, है ना, क्योंकि आपका काफ़ी बड़ा सारा नंबर आ जाता है भाई, है ना। जैसे आपका नंबर आ जाता है one zero zero two four eight, है ना, सिक्स या सेवन डिजिट का आपका नंबर हो जाता है। तो आप क्या करो, वहाँ आपका टाइम ना वेस्ट हो और आप कंफ्यूज भी ना हो, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि बच्चे क्या करते हैं इसको गलत लिख देते हैं, है ना भाई, समझ ही नहीं आ रहा हो तो उनको कि भाई ना क्या आएगा, किस तरीके से आएगा, one lakh two hundred forty eight है, ten thousand two hundred forty eight है, क्या है, इस तरीके से बच्चा क्या होता है कंफ्यूज हो जाता है, है ना, फिर उसमें भी आपका टाइम जाता है। तो आपको क्या करना है, आपका जो भी एडमिट कार्ड पे नंबर आपको दिया है उसको आप घर पे ही सॉल्व कर लो कि हाँ भाई इसको इंग्लिश में जब लिखना होगा तो इस तरीके से लिखना होगा। उसकी ट्रिक सबसे सीधी, सीधी सी है भाई, इकाई, ढाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार और लाख, इस तरीके से हम काउंट करते हैं, है ना, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, ऐसे ही काउंट करते हैं। तो भाई यहाँ पे आपका आ रहा है लाख में, है ना। अब यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो ये तो हो गया आपका वन लाख, वन लाख।
उसके बाद आप आगे अपना पूरा इस तरीके से लिख सकते हो। तो ठीक है, उसको इंग्लिश में लिखने के लिए आपको वहाँ आप अपना टाइम ना वेस्ट करो, इसलिए आप उसको पहले ही एक बार क्या कर लो, इंग्लिश में अच्छे से देख लो और याद कर लो, ताकि फिर हर एग्जाम में आपका ये वाला जो टाइम है वो बचता है। ठीक है, पहली चीज़ तो ये हो गई। उसके अलावा अपना नेम वगैरह जैसा आपको बोला गया है कि भाई अगर, अ, कैपिटल में बोला गया है या जैसे भी बोला गया है, वैसे कैपिटल नहीं बोला जाता है ना, तो आप वो सारी चीज़ें अच्छे से फिल कर लो, देख के ध्यान से एडमिट कार्ड से चीज़ें आपको फिल करनी होती हैं। Put your full signature on the OMR sheet. उसके बाद आपको जो है आपका सिग्नेचर करना होता है। There are 40 multiple choice questions in this part. इसमें 40 क्वेश्चन होते हैं। All questions are compulsory, each question carries 1 mark. सारे क्वेश्चन जरूरी है, अनिवार्य है जवाब देना, और सबके कितने मार्क्स हैं, एक एक मार्क ईच है, तो 40 मार्क का आपका ये सेक्शन हो जाता है। नेगेटिव मार्किंग नहीं है, मतलब अगर आपने सही किया तो ठीक है, नहीं किया तो ज़ीरो, सही किया तो 1, नहीं किया तो ज़ीरो, कोई आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। Read all the instructions provided on page 2 of the OMR answer sheet carefully and do accordingly. एक बार जैसा कि मैंने आपको बोला इंस्ट्रक्शंस पढ़ने काफ़ी ज़रूरी होते हैं, क्योंकि बा-, बच्चे जब इंस्ट्रक्शंस नहीं पढ़ते हैं ना तो काफ़ी फिर उनको आगे डिफिकल्टीज होती है। या फिर क्या होता है, इंस्ट्रक्शंस में लिखा होता है कि भाई सिर्फ 3 करने हैं, बच्चे पांचों के पांचों कर देते हैं, या फिर लिखा होता है कंपलसरी है, बच्चे सोचते हैं 3 ही करने हैं, तो इसलिए जो होता है इंस्ट्रक्शंस पढ़ना ज़रूरी होता है। तो वो आप यहीं से समझ लो ताकि आपका उस दिन टाइम वेस्ट ना हो। Four options are given for each question. You have to darken duty the most duly the most suitable answer on your OMR sheet. सिर्फ ब्लैक या ब्लू पेन यूज करना है, ठीक है, ब्लैक या ब्लू पेन यूज करना है। दूसरी बात, OMR sheet डायरेक्टली फिल नहीं करनी है, ठीक है। आपको पता है कि हाँ भाई अच्छा ये आंसर है, चलो फिल कर दिया, नहीं, क्योंकि अगर सपोज करो आप किसी क्वेश्चन में कंफ्यूज हो, बाद में जब आप आगे सॉल्व कर रहे हो आपका उसका आंसर मिल गया, फिर आपने क्या किया, वहाँ तो आपने कर दिया ना डार्क, फिर वो वाइटनर वाला काम करना पड़ता है, ये सब गंदा लगता है। और फिर उससे क्या होता है, जब कंप्यूटर जो होता है ना वो रीड भी नहीं कर पाता कभी कभी, और सपोज करो आपने सही लिखा हो लेकिन कंप्यूटर ने रीड ना किया और जीरो आ गया हो, तो आपका ही नुकसान है ना। तो उसकी भी अभी जब हम क्वेश्चंस करेंगे उसमें ट्रिक है, चलो मैं अभी बता देती हूँ आपको क्या करना है। सिंपल एक पेंसिल लेनी है, जो आपका क्वेश्चन पेपर है उसमें जो आंसर आपको सही लग रहा है ना उस पर पहले डॉट लगाते जाओ, ठीक है। जो भी आंसर है कुछ टिक मत करो, कुछ मत करो, खाली आपको दिख जाए उस पर ऐसे डॉट लगाते जाओ ताकि आपको ध्यान रहे कि हाँ भाई आपने ये वाला आंसर चूज किया है। OMR शीट अभी नहीं भरनी है, ठीक है, और आगे मैं क्लियर समझा दूंगी, ठीक है। अब उसके बाद जो भी है आपकी इंस्ट्रक्शन जो भी आपको प्रोवाइड किए गए हैं उस तरीके से आपको OMR शीट भरनी है, अदरवाइज आपकी वो शीट जो है इनवैलिड मान ली जाएगी और फिर ऑब्वियसली मार्क्स भी जो हैं वो इवेलुएट नहीं होंगे।
चलो अब जो हमारा फर्स्ट सेक्शन है उसमें सारे एमसीक्यूज हैं, ठीक है। अब वो जो एमसीक्यूज क्वेश्चंस है ना वो आपके, अ, ग्रामर वाले भी आ सकते हैं और कैसे आपके लिटरेचर बेस्ड भी हो सकते हैं, वो डिपेंड करता है कि क्वेश्चंस क्या आ रहे हैं, ठीक है। तो जैसे क्वेश्चन नंबर वन है, notices in school and colleges contain certain announcement for, ठीक है। जो नोटिसेस होते हैं स्कूल में या कॉलेजेस में वो किन के लिए लिखे जाते हैं, है ना, वो किन के लिए अनाउंसमेंट करने के लिए होते हैं? क्या वो प्रिंसिपल के लिए होते हैं कि प्रिंसिपल के लिए कोई नोटिस है? जो स्कूल और कॉलेजेस में नोटिसेस होते हैं, नहीं, प्रिंसिपल के लिए नहीं होते, हेडमास्टर के लिए भी नहीं होते और प्योन्स के लिए भी नहीं होते। तो किन के लिए होते हैं वो नोटिस? स्टूडेंट्स के लिए होते हैं। जो नोटिस स्कूल और कॉलेजेस में लगाए जाते हैं वो किन के लिए होते हैं, किन को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए होते हैं? स्टूडेंट्स को ही प्रोवाइड करने के लिए होते हैं। तो आपका आंसर, अब आपने क्या किया, इसको ऐसे थोड़ा सा डॉट लगा दिया जिससे आपको दिख रहा है कि आपने ये वाला आंसर टिक किया है, है ना। ऐसे ही आपने सारे सपोज करो फोर्टी क्वेश्चंस कर लिए सब पे, जैसे नेक्स्ट वाला है इसमें जो भी सही है वहाँ डॉट लगा दिया, इसमें जो भी सही है वहाँ डॉट लगा दिया, ठीक है। अब सपोज करो इसमें कि आपको सेकंड वाले का आंसर नहीं मिल रहा है, आपको सेकंड वाले के आंसर में कंफ्यूजन है, ठीक है, आपने डॉट लगा रखा है कि शायद ये हो सकता है, ठीक है। अब, अब आपने आगे और क्वेश्चन सॉल्व किए, चालीस क्वेश्चन सॉल्व किए, कोई इसमें से सेम आपको इस तरीके का मिल गया या इसका आंसर आपको क्लिक हो गया, ठीक है। तब आप क्या करोगे, अगर आप ओएमआर शीट भर दोगे तो, तो फिर तो आप कोई वाइटनर वाला काम करना पड़ेगा ना। आप वापस यहाँ आए, अच्छा नहीं इसका आंसर ये नहीं है, ये है। अब आपको सब क्लियर है कि हाँ भाई आपने सारे सही भरे हैं, कंफर्म है, तब जाके आप ओएमआर शीट इसके अकॉर्डिंग फिल करोगे। इससे ना तो आपका काम गंदा लगेगा ना फिर आपको कोई दिक्कत होगी, ठीक है। समझ आ गई ये वाली चीज़, ये स्ट्रेटेजी याद रख लेना, ठीक है। तो इसमें कौन सा करेक्ट है? Students. Notice issued by government generally appears in, ठीक है। आप जो नोटिसेस गवर्नमेंट लिखती है, है ना, वो कहाँ पर होते हैं? क्या वो न्यूज़पेपर में होते हैं, क्या वो बुक्स में होते हैं, स्कूल नोटिस बोर्ड में होते हैं या फिर कोर्ट के नोटिस बोर्ड्स में होते हैं? तो देखो कोर्ट के नोटिस बोर्ड में अगर ऑर्डर अगर कुछ भी होगा तो वो तो सारे लोगों के लिए नहीं हुआ, है ना। तो न्यूज़पेपर ऐसी चीज़ है जो सब लोग पढ़ते हैं, है ना। अभी कोई भी अगर ऐसा नोटिस है जो गवर्नमेंट ने निकाला है तो वो ऑब्वियसली किसके लिए निकाला होगा, पब्लिक के लिए निकाला होगा, वाइड रेंज के लिए निकाला होगा, है ना। सिर्फ कोर्ट वाले में तो जो कोर्ट में जाता होगा या जिसका कोई काम है वही पढ़ेगा, बाकी लोग तो नहीं पढ़ पाएंगे ना, और सब तो कोर्ट जाते नहीं है, है ना, किसी भी रीज़न से। तो इस तरीके से दिमाग लगाना है आपको, क्योंकि ये क्वेश्चंस कहीं भी याद करने के लिए नहीं आएंगे, ये सिर्फ आपका देखने के लिए कि भाई आप ग्रामर में कितना पक्का हो, कितना आप अच्छा से समझ रहे हो ग्रामर वगैरह, राइटिंग सेक्शन वगैरह, इसलिए ये वाले क्वेश्चंस दिए जाते हैं। तो ऑब्वियसली न्यूज़पेपर बहुत से लोग पढ़ते हैं और इससे बहुत ज़्यादा वाइड रेंज में लोगों को जो है इंफॉर्मेशन भी मिल जाती है। तो जो भी गवर्नमेंट अगर कोई नोटिस निकालेगी तो डेफिनेटली न्यूज़पेपर्स में ही लिखे जाएंगे।
Letters to the editor are written for, letters to the editor जो हैं वो किस लिए लिखे जाते हैं? न्यूज़पेपर के लिए, स्कूल के लिए, कॉलेज के लिए, क्लब के लिए। तो एडिटर कहाँ के होते हैं? न्यूज़पेपर के लिए ही होते हैं, तो कहाँ? न्यूज़पेपर। ठीक है, इस तरीके से सिंपली आपको आंसर करने हैं। A formal letter starts with, देखो हमेशा मैंने तुम्हें बताया, फॉर्मेट बताया लेटर राइटिंग का। सबसे पहली चीज़ क्या बताइए, कोई भी फॉर्मल लेटर लिखा जाता है तो सबसे पहले क्या लिखा जाता है? जो लेटर भेज रहा है, जो लेटर लिख रहा है उसका एड्रेस, है ना, सेंडर्स एड्रेस लिखा जाता है या राइटर्स एड्रेस लिखा जाता है। तो लेटर जो होता है वो कैसे स्टार्ट होता है? सेंडर्स एड्रेस से। ठीक है, ध्यान रख लेना हमेशा। We should not include dash in report writing. इसमें से क्या चीज़ है जो रिपोर्ट राइटिंग में नहीं लिखी जाती? Personal comments, data collected, information by witness या नन ऑफ दीज। ठीक है, इसमें से कौन सी ऐसी चीज है जो रिपोर्ट राइटिंग में नहीं आती? रिपोर्ट राइटिंग में क्या पर्सनल कमेंट्स लिखे जाते हैं, डेटा लिखा जाता है, विटनेसेस ने जो इन्फॉर्मेशन दी वो लिखी जाती है, या इसमें से कुछ भी नहीं? ठीक है, तो देखो डेटा तो चाहिए, रिपोर्ट लिखोगे तो डेटा के बेसिस पे ही लिखोगे। अगर कोई इंसिडेंट या एक्सीडेंट वाला कोई चीज़ है तो जो विटनेसेस है उनके बारे में भी लिखोगे, क्योंकि रिपोर्ट राइटिंग का मतलब क्या होता है, रिपोर्ट राइटिंग लिखी इसलिए जाती है कि सारे फैक्ट्स और डेटा कलेक्ट किए जाए। तो इसमें क्या नहीं आता, इसमें पर्सनल कमेंट्स नहीं आते, है ना, क्योंकि पर्सनल कमेंट्स तो आपका सोचना है, आप क्या सोच रहे हो वो बात है, है ना, लेकिन आपको तो फैक्ट्स और ये सारी चीज़ें देनी है ना रिपोर्ट में, तो पर्सनल कमेंट्स नहीं इंक्लूड किए जाते। Which one is a component of article writing, इसमें से कौन सा है जो आर्टिकल राइटिंग का कंपोनेंट है? ग्रीटिंग द ऑडियंस, क्या आर्टिकल राइटिंग में हम कभी भी ऑडियंस को ग्रीट करते हैं? गुड मॉर्निंग एवरीवन, फलाना फलाना, क्या हम ये करते हैं? नहीं करते। सैल्यूटेशन, क्या हम उसमें dear sir, dear ma'am, respected ये सब चीज़ें लिखते हैं? नहीं लिखते। हेडलाइन या टाइटल या थैंकिंग द ऑडियंस, हम कोई थैंक्स नहीं करते ऑडियंस को। सिर्फ आर्टिकल राइटिंग जब भी लिखी जाती है तो उसमें हेडिंग, टाइटल और फिर जिसने भी लिखा होता है उसका नाम आता है। तो हेडिंग और टाइटल, टाइटल जो है वो आर्टिकल राइटिंग का कंपोनेंट है। नंबर सेवन टू नाइन, अब इसमें क्या है, आपको क्या है, अ, पोम जो है आपकी वो दी है, उसका एक छोटा सा एक्सट्रैक्ट दिया, जैसे कि मैं आपको extract based question and answers कराती हूँ ना, जो भी हमने सब करे हैं रफ्तार में, उसमें से आपको पोम का या चैप्टर का कोई एक्सट्रैक्ट दे दिया जाता है, उसके बेसिस पे क्वेश्चन एंड आंसर्स होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखो आपको, अ, क्या बोलते हैं, ये दिया हुआ है एक एक्सट्रैक्ट, पहले इसको पढ़ेंगे सबसे पहले। Fishermen in the cold sea would not harm whales and the man gathering salt would look at his hurt hands. ठीक है, तो ये कौन सी वाली पोम का है, कि, किसको ध्यान आ रहा है जल्दी से बताओ। कीपिंग क्वाइट पढ़ी थी हमने, कीपिंग क्वाइट में ही था कि भाई जब सब स्टिल हो जाएंगे, शांत हो जाएंगे तो कोई किसी को हर्ट नहीं करेगा, खुद को भी जो लोग हर्ट कर रहे हैं वो भी नहीं करेंगे, तो कीपिंग क्वाइट का था। अब इसके पोएट कौन है? मैंने हर बार बोला है ऑथर्स और पोएट ज़रूरी होते हैं। तो भाई कीपिंग क्वाइट के ऑथर कौन थे? पाब्लो नेरुदा थे, स्टेफन स्पेंडर थे, कमला दास थी या रॉबर्ट फ्रॉस्ट थे? तो कीपिंग क्वाइट किसके द्वारा लिखी गई थी? पाब्लो नेरुदा के द्वारा लिखी गई थी। What does the poet expect the fisherman to do? यहाँ पे जो पोएट है वो क्या एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं कि फिशरमैन क्या नहीं, फिशरमैन जो है वो क्या नहीं करेंगे अगर वो कीपिंग क्वाइट वाली चीज़ को फोकस करेंगे तो। तो क्या था? वुड नॉट हार्म वेल्स, तो not to harm the whales. ठीक है, इस तरीके से आपको पोम का जब मैं समरी वगैरह बताती हूँ, समझाती हूँ, तो वो ध्यान रखना ज़रूरी होता है क्योंकि उसी बेसिस पे आप ये वाले क्वेश्चन एंड आंसर्स सॉल्व करते हो। The man gathering salt would look at his, जो इंसान है, जो लोग हैं जो नमक इकट्ठा करते हैं, वो किस चीज़ पर ध्यान देंगे, क्या देखेंगे? अपने हर्ट हैंड्स को, है ना। यहाँ पे देखो पोम में भी लिखा हुआ है, ठीक है, and the man gathering salt would look at his hurt hands, तो सिंपल यहाँ पे हर्ट हैंड्स, ठीक है, इस तरीके से आपको बताना है। The person in the car beside the poetess was, ठीक है, अब यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन जो है वो कहाँ का दे दिया है, एक क्वेश्चन आपको दे दिया गया है माय मदर एट 66 का, है ना। तो कौन थी जो पोएटेस थी हमारी, उनके पास कौन बैठी हुई थी? उनकी मदर बैठी हुई थी, ठीक है। What kind of look do the face and hair of the children give, ठीक है, अब किस तरीके के जो लुक हैं वो दिए गए, देखे जा रहे थे बच्चों के ऊपर, है ना, उनके फेसेस और उनके जो बाल थे वो किस तरीके का लुक दे रहे थे। रिच और ब्यूटीफुल, ब्राइट और नीट, हेल्दी अपीयरेंस या pale faces scattered and undone hair. तो यहाँ पे देखो बच्चों की बात हो रही है, तो बच्चे जो हैं उनके बाल और उनके फेस को देखकर कैसा लुक आ रहा था, हेल्दी लुक आ रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आपको क्वेश्चन जो है वो एक्सट्रैक्ट बेस में ऐसे भी आ सकते हैं कि भाई आपको एक्सट्रैक्ट दे दिया गया, या फिर आपकी अंडरस्टैंडिंग पे आ सकते हैं कि भाई आपने जो पोम पढ़ी है उसके बेसिस पे क्या आप यहाँ पहचान पा रहे हो किस पोम की बात है और किस उसके क्वेश्चन एंड आंसर्स कैसे सॉल्व करने, ठीक है। तो यहाँ पे माय मदर एट 66 के हैं ये दोनों क्वेश्चंस, लेकिन इनका एक्सट्रैक्ट नहीं दिया हुआ। क्यों नहीं दिया हुआ? बिकॉज यहाँ पे आपकी अंडरस्टैंडिंग देखी जानी है कि आपने कितना समझा, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पढ़ा, मुझे पढ़ते ही समझ आ गया कि हाँ भाई माय मदर एट 66 की बात है, मैंने भी आपके साथ ही पढ़ा है ये चैप्टर, ये पोम, है ना। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है।
What makes for itself a cooling covert against the hot season? ठीक है, कवर्ट वाली चीज हमने किस में पढ़ी थी? ठंडा ठंडा शेड जो है हॉट सीजन के अगेंस्ट हमें प्रोवाइड करता है, ये हमने कहाँ पढ़ी थी? ये हमने पढ़ी थी अ थिंग ऑफ ब्यूटी में, है ना। तो देखो इस तरीके से क्वेश्चन के बेसिस पे मुझे किस तरीके से याद आ रही है कि हाँ भाई ये तो इस पोम में था। तो आपको इस चीज़ पर फोकस रखना है, आपको इस तरीके से ध्यान रखनी है चीज़। तो भाई क्या था जो कूलिंग कोवर्ट, अ, बना रहा था हॉट सीजन के अगेंस्ट? क्या था? भेड़ बकरियाँ थी, डैफोडिल्स थे, मस्क रोजेस थे, या फिर जो नहरें बह रही थी वो थे। तो हमने क्या पढ़ा था कि भाई अब ऑब्वियसली नहरें हैं, पानी है, ठंडा ठंडा पानी है, तो वो क्या दे रहा है हमें, अ, जो गर्मी है उसके अगेंस्ट वो हमें ठंडक प्रोवाइड कर रहा है। तो clear rills. Why was road, road side stand built? जो रोड साइड स्टैंड्स थे वो क्यों लगे हुए थे, वो क्यों बनाए गए थे? So that people can wait here, ताकि लोग वहाँ रुक सकें। To make it as a bus stop, कि वो बस स्टॉप की तरह यूज़ किया जा सके। टू अर्न मनी, पैसा कमाने के लिए, या ट्रैवलर्स, ट्रैवलर्स की मदद करने के लिए। तो भाई उन्होंने क्यों बनाए थे बेचारे लोगों ने? ताकि वो कुछ पैसा कमा सकें। What is Aunt Jennifer doing with the wool? Aunt Jennifer ऊन के साथ क्या कर रही थी? क्या वो एम्ब्रॉयडरी कर रही थी? क्या वो एक स्कार्फ बुन रही थी? क्या वो एक ऐसा ऊन का गोला बना रही थी? या फिर वो एक स्वेटर बना रही थी? तो वो क्या कर रही थी? उस वूल पे एम्ब्रॉयडरी कर रही थी, है ना, टाइगर्स की। ठीक है, इस तरीके से पोम आपको ध्यान होनी चाहिए। ज़्यादा पोम्स भी नहीं है आपके, तो पाँच छः पोम्स हैं, इस हिसाब से यहाँ पे आपको क्वेश्चन एंड आंसर्स करने हैं। For how many years did M Hamel serve the school? कितने सालों तक एम हैमिल ने स्कूल में काम किया, ये आपको बताना है। तो कितने साल? 20 साल, 35 साल, 30 साल या 40 साल। तो हमने जब ये चैप्टर पढ़ा था तो उसमें देखा था 40 साल। ठीक है, what did Hamel say about French language in the last lesson? वो फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में क्या बोलते हैं कि वो सबसे सुंदर लैंग्वेज है, सबसे क्लियरेस्ट लैंग्वेज है, सबसे लॉजिकल लैंग्वेज है, या ऑल ऑफ दीज। तो उन्होंने ये सारी ही बातें बोली थी, तो all of these. Where has Sahib and his family come from? Sahib और उनकी फैमिली कहाँ से आए थे? ढाका से आए थे, दिल्ली से आए थे, लाहौर से आए थे, नेपाल से आए थे। तो कहाँ से आए थे? बांग्लादेश से, ढाका से। ठीक है। Which city is famous for glass bangles? कौन सी सिटी थी जहाँ पे कांच की चूड़ियाँ बहुत फेमस हैं जहाँ की? तो फिरोजाबाद की। What does Mukesh want to become? Mukesh क्या बनना चाहता था? मुकेश मोटर मैकेनिक बनना चाहता था। याद है ना स्टोरी सारी? According to the author what was garbage for the children? ठीक है, बच्चों के लिए ऑथर के हिसाब से कचरा क्या था? एंटरटेनमेंट का साधन, टाइम पास का साधन, खेलने का साधन या एक वंडर? तो क्या था? एक वंडर। क्यों? क्योंकि वो एक ट्रेजर हंट जैसा लगता था बच्चों को कि अब क्या मिलेगा, क्या निकलेगा, है ना, उन्हें ये सब काफ़ी अच्छा लगता था। तो अ वंडर।
For how many years had the author taught in high school in Yakima? ठीक है, तो जो ऑथर थे हमारे, उन्होंने कितने साल पढ़ाया था याकिमा में? दो साल, चार साल, तीन साल या पाँच साल? तो ये कहाँ का क्वेश्चन है? ये क्वेश्चन है डीप वाटर का, ठीक है। डीप वाटर में याद है जो हमारे ऑथर थे वो अ, अपना लीगल करियर स्टार्ट करने से पहले उन्होंने कहीं पढ़ाया था याकिमा में, तो कितने साल पढ़ाया था उन्होंने? दो साल के लिए पढ़ाया था। In the peddler's view what does the world look like? ठीक है, पैडलर के अकॉर्डिंग दुनिया कैसी थी? एक रेड ट्रैप जैसी, है ना, चूहे पकड़ने के जाल जैसी। How many delegates participated in the December 1916 annual convention of the Indian National Congress held at Lucknow? ठीक है, गांधी जी वाला चैप्टर, इंडिगो वाला चैप्टर है। तो कितने डेलीगेट्स आए थे एनुअल कन्वेंशन अटेंड करने दिसंबर 1916 में इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो लखनऊ में हुई थी? कितने आए थे? 2101 आए थे, 2301 आए थे, 2401 या 2501? तो कितने आए थे? 2301, 2301 डेलीगेट्स अटेंड करने आए थे। ठीक है, तो ये कब ध्यान रहेगा? जब चैप्टर अच्छे से पढ़ा होगा। इसलिए मैं पूरा पूरा चैप्टर पढ़ाती हूँ, सिर्फ समरी नहीं बताती। पूरा चैप्टर पढ़ाने का सेंस यही होता है क्योंकि एमसीक्यूज और इनमें क्या होता है, आपसे डिटेल्ड क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। Which game did the peddler and the old man play? ठीक है, कौन सा गेम खेला था उन्होंने जब वो क्रॉफ्टर के घर चले गया था श-, शरण के लिए? तो खाना खाने के बाद, पाइप वाइप सिगार विगार पीने के बाद उन्होंने क्या खेला था? जॉलिस का गेम खेला था। Pancake was the brand name of the, pancake क्या था? केक था, क्रॉकरी थी, बेकिंग पाउडर था या मेकअप मटेरियल था? तो पैनकेक क्या था? मेकअप मटेरियल था। जेमिनाई स्टूडियो याद है, उसका क्वेश्चन है। Who has written the novel The Name of the Rose? किसने लिखी थी The Name of the Rose? The Interview वाला चैप्टर पढ़ा था, किसका इंटरव्यू था? अम्बर्टो इको का। और किस लिए? क्योंकि उनकी the name of the rose काफी फेमस हो गई थी, तो Umberto Eco. Which game are Sophie and her family fans of? ठीक है, कौन सा गेम था जिसके सोफी और उसकी फैमिली जो थे वो काफ़ी ज़्यादा बड़े फैन थे? ठीक है, कौन सा चैप्टर है? गोइंग प्लेसेस। क्रिकेट के फैन थे, बैडमिंटन के फैन थे, वॉली-, वॉलीबॉल के थे या फुटबॉल के थे? तो किसके थे? फुटबॉल के फैन थे। Which country did Danny play for? जो डैनी केसी था, ये भी गोइंग प्लेसेस का ही है। डैनी केसी कौन सी कंट्री के लिए खेलता था, कहाँ से था? हमने क्वेश्चन भी देखा इसका, आयरलैंड के लिए। Who is the tiger king? Tiger king कौन थे? ये हमारा एनसीईआरटी में क्वेश्चन था, है ना। तो कौन थे? Maharaja of Pratibandapuram, Maharaja of Shantipuram, Maharaja of Shaktipuram या कोई भी नहीं। तो कहाँ के महाराजा थे टाइगर किंग? महाराजा ऑफ प्रतिबंधपुरम। ठीक है, इस तरीके से स्टोरी याद रहेगी तो आराम से, जैसे देखो मैं कितने इजीली मेरे को क्वेश्चन आंसर्स यहाँ पे मैं कर रही हूँ, है ना।
In which hour was the prince of the tiger king born? जो टाइगर किंग थे वो किस आवर में पैदा हुए थे? तो किस आवर में हुए थे? आवर ऑफ द बुल में, है ना। तो कहाँ है आवर ऑफ द बुल? ये रहा। Who had sent the first day cover? First day cover किसने भेजा था? ये विस्टास के क्वेश्चन आंसर्स है यहाँ पर। कौन सा है ये? थर्ड लेवल का क्वेश्चन आंसर है। फर्स्ट डे कवर किसने भेजा था? चार्ली के फादर ने, चार्ली के अंकल ने, सैम के फादर ने या खुद सैम ने? तो किसने भेजा था? सैम का लिखा हुआ लेटर था उसके अंदर। Who was Sam in the third level? Sam कौन था? एक डॉक्टर था, एक टीचर था या एक साइकाइट्रिस्ट और चार्ली का दोस्त? तो कौन था? एक साइकेट्रिस्ट था सैम और चार्ली का दोस्त भी था। How many time zones did Tishani Doshi cross? ये मैंने आपको इंपॉर्टेंट भी मार्क करवाया था कि याद रखना कि उनका जो ट्रैवल वाला जो है टाइम जोन्स, इक्वस्फेयर्स, ये सारी चीज़ें याद रखना। तो कितने टाइम जोन्स उन्होंने क्रॉस किए थे? नौ टाइम जोन्स क्रॉस किए थे। Which program was headed by Canadian Geoff Green? ठीक है, कौन सा प्रोग्राम था वो? एंटार्क्टिका वाला जो चैप्टर है हमारा, उसमें वो कौन सा प्रोग्राम था जो जियोफ ग्रीन ने चलाया था? तो क्या था? स्टूडेंट्स ऑन आइस। ठीक है, student, students on ice. Who was doctor Sadao? Doctor Sadao कौन थे? डॉक्टर सदाओ एक जापानीज डॉक्टर थे। To whom did Roger Skunk go with his problem? Roger Skunk जो है वो किसके पास गए थे अपनी प्रॉब्लम लेकर? वाइज ओल्ड आउल के पास, विजार्ड के पास, रॉजर स्क्विरल के पास या रॉजर चिपमंक के पास? तो किसके पास गए थे? विजार्ड के पास, है ना, विजार्ड हेट मॉमी वाला chapter. Where did Roger Skunk find the rest three pennies? ठीक है, उनके पास जो, अ, उनसे जब विजार्ड ने पैसे मांगे तो उनके पास तीन पेनीज कम थी, तो विजार्ड ने उन्हें कहाँ का बताया था कि कहाँ पर मिलेंगे तुम्हें? मैजिक पॉन्ड में, तालाब में मिलेंगे, रिवर में मिलेंगे, नदी में मिलेंगे या पेड़ के पास मिलेंगे या कुएँ के पास मिलेंगे? तो कहाँ? कुएँ में बोला था, कुएँ के पास, है ना। तो फ्रॉम अ मैजिक वेल। ठीक है, तो ये हो गए तुम्हारे थर्टी सेवन क्वेश्चंस। चलो अब आगे देखो। How old is Derry? Derry कितने साल का था? ग्यारह साल, बारह साल, तेरह साल या चौदह साल? कितने साल का था डेरी? ठीक है, तो कितने साल का था? फोर्टीन। ठीक है, fourteen years. What did Mister Lamb make of apples? वो एप्पल्स का क्या बनाते थे? क्रैब एप्पल्स की जेली बनाते थे। Who was अन्ना? अन्ना कौन थे? बामा के बड़े भाई। ठीक है, तो ये आपका यहाँ पर पार्ट ए ख़त्म हो गया। मुझे कितना टाइम लगा आपको पार्ट ए कराने में? सिर्फ हाफ एन आवर, आधा घंटा। आपके पास डेढ़ घंटा है। अगर आप इस तरीके से जितना देखो, मैं भी कोई अलग से नहीं पढ़ती हूँ, मैं जब आपको पढ़ाती हूँ ना तो ही मुझे ये सारी चीज़ें याद होती हैं, है ना। तो ऑब्वियसली जब आप पढ़ रहे हो तो आपको भी याद हो जानी चाहिए। तो देखो आधा घंटा 45 मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा। जब इनको अच्छे से कर लोगे तो आराम से ओ एम आर शीट भरने में भी 15 मिनट से ज़्यादा नहीं लगेंगे, विद इन वन आवर। ठीक है, आपका टारगेट भी यही होना चाहिए कि वन आवर के अंदर आप जो है अपना सेक्शन ए कंप्लीट कर लो, क्योंकि सेक्शन बी जो है उसमें काफ़ी सारा लिखने के लिए आता है और बहुत लिखना भी पड़ेगा। ठीक है, तो सेक्शन ए हमारा यहाँ कंप्लीट हो गया, समझ आ गया। चलो फोर्टी क्वेश्चंस कर लिए हमने। अब आ जाओ इसका सेक्शन बी देखो। पार्ट बी जो है वो आपका कैसा है, सब्जेक्टिव टाइप है, है ना। तो पार्ट बी में देखो इंस्ट्रक्शंस पढ़ लो पहले एक बार कि examinees are required to answer in their own words as far as practicable. ठीक है, प्रैक्टिकेबल जितना हो सके आपसे अपने ओन में लिखने की कोशिश करनी है आपको। ठीक है, कोई ज़रूरी नहीं है याद किया हुआ है वो आ रहा है तो वो भी लिख सकते हो। ठीक है, बट क्या आपसे मतलब एक बात की जा रही है कि भाई आप अगर अपने ओन वर्ड्स में लिख सको आंसर। देखो इंग्लिश अच्छी करने का मतलब यही है कि आप अपने ओन वर्ड्स में आंसर लिख सको, क्योंकि आप सारे क्वेश्चन आंसर्स याद नहीं रख सकते। बट अगर आपको स्टोरी याद है और आपकी इंग्लिश इतनी है कि आप लिख पाओ तो आपके लिए अच्छा है, आपको हर क्वेश्चन को रटना नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमारे दिमाग की भी एक कैपेसिटी है बस, है ना। ठीक है, वो कितना कर सकता है वो समझ रहे हो ना कि बस उतना आप याद कर सकते हो। लेकिन अगर आपको स्टोरीज याद हैं तो आप आराम से अपने वर्ड्स में उसको कन्वर्ट करके लिख लोगे। ठीक है, इसलिए आपको यहाँ पर भी यही इनकरेज किया जा रहा है कि अपने ओन वर्ड्स में लिखने की कोशिश करो। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 18, 18 क्वेश्चन है। 18 में से जो सेक्शन ए है इसका, ठीक है, पार्ट बी में जो सेक्शन ए है एक से सात वाले जो हैं वो पैसेज के बेसिस पे हैं, मतलब unseen passages type question and answers आएंगे आपके। ठीक है, उसके बाद जो हैं ऐसे पांच क्वेश्चन आएंगे, पांच क्वेश्चन, हर क्वेश्चन दो दो मार्क का होगा। फिर आठ और नौ जो है आपका वो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होगा। आठ आपका पाँच मार्क का होगा जिसको आपको सौ वर्ड्स के अंदर अंदर लिखना है। नौ आपका तीन मार्क का होगा जिसको आपको मैक्सिमम पचास वर्ड्स के अंदर लिखना है। ठीक है, अभी जब हम क्वेश्चन करेंगे तो समझ आ जाएगा। तो एक से सात जो है वो आपके अनसीन पैसेज वाले क्वेश्चन एंड आंसर्स हैं। आठ और नौ जो है वो भी आपको एक पैसेज दिया जाएगा, उसके बेसिस पे क्वेश्चन एंड आंसर्स होते हैं। तो बेसिकली नोट मेकिंग या ये वाले क्वेश्चन आंसर्स ही होते हैं। ठीक है, समझ गए आप यहाँ पे। उसके बाद सेक्शन बी जो है उसका, उसमें चार क्वेश्चन होते हैं, तीन तीन मार्क का हर क्वेश्चन होगा और उनको भी आपको पचास वर्ड के अंदर अंदर करना है। ग्यारह से तेरह वाले जो क्वेश्चन थे वो आपके पाँच मार्क्स के हैं, जिसमें से आपको दो क्वेश्चन करने हैं। और वैसे आपका जो सी सेक्शन है वो भी पांच क्वेश्चंस का है, जिसमें हर क्वेश्चन तीन मार्क का होता है। ठीक है, तो ये आपके यहाँ पर इस तरीके से आपको सब बता दिया गया है। अब आ जाओ यहाँ पे हम सेक्शन ए की बात करते हैं। सेक्शन ए आपका डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चंस आपको दिया गया है पैसेज वगैरह, उसके बेसिस पर आपको क्वेश्चन एंड आंसर्स करने। तो मैं आपको मैंने अनसीन पैसेजेस करा रखे हैं, लेकिन हम यहाँ पे भी क्या करेंगे ताकि आपको क्लियर रहे, दोबारा से रिवाइज हो जाए कि किस तरीके से क्वेश्चन एंड आंसर्स ढूंढना है। तो हम यहीं से अपना आंसर ढूंढेंगे और फिर उसको लिखेंगे या यहाँ पर मैं आपको मार्क करा दूंगी। ठीक है, तो आ जाओ पहले पैसेज पढ़ लेते हैं।
Birds are warm-blooded creatures. Their bodies are covered with feathers that help to keep them warm and dry. Though all birds have wings, some like the penguin and ostrich cannot fly. तो आपको सबसे पहले चीज़ मैंने बताई थी कि पैसेज को एक बार पढ़ना है, ठीक है। तो पैसेज आपने पढ़ना है, पैसेज पढ़ने के बाद दूसरी बार उसको जब पढ़ोगे तो समझ के पढ़ना है। तो भाई यहाँ पे क्या लिखा है कि बर्ड्स जो हैं वो वार्म ब्लडेड क्रिएचर, क्रिएचर्स है, मतलब उनका जो खून होता है वो गर्म होता है, उनकी जो बॉडी है वो फेदर्स से कवर रहती है, जिसकी वजह से वो क्या करते हैं, वो जो फेदर्स जो पंख होते हैं उनके, वो उनको सूखा और गर्म रखने में मदद करते हैं। Though all birds have wings, some like the penguin and ostrich cannot fly. हालांकि सारे ही पक्षियों के पर होते हैं, लेकिन उसमें दो फ्लाइटलेस बर्ड्स भी हैं। कौन-कौन? पेंगुइन और ऑस्ट्रिच, ये उड़ नहीं सकते। The body of the birds are designed to be as light as possible, like hollow bones on a streamlined body which help them in flying. अब जो पक्षी होते हैं आपने देखा होगा बहुत छोटे-छोटे होते हैं, जो उड़ने वाले होते हैं, है ना। उनकी बॉडी बनाई इसलिए जाती है ताकि वो लाइट वेट रहे, है ना, और उनकी बॉडी का स्ट्रक्चर भी ऐसे होता है जिसकी वजह से उनको फ्लाई करना आसान रहे। Birds have various kinds of beaks, feet and claws according to their diet and way of life. अब अनेक अनेक पक्षियों की अलग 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 तरीके की चोंच होती है, पंजे होते हैं, पर होते हैं, ये उनके रहने से, रहन सहन पर डिपेंड करता है। Birds have no teeth in their beaks are made of horn, ठीक है, और उनके जो हैं कोई टीथ नहीं होते। The heron has a long slender beak for spearing fish, while a hawk has a sharp curved beak for tearing meat. एक अब यहाँ पे एक पक्षी की बात हो रही है हेरॉन की, जिसकी, अ, जो चोंच है वो कैसी ऐसी स्लेंडर टाइप की जिससे वो आराम से मछलियाँ पकड़ सके। और वहीं पे अगर हम ईगल, बाज इनकी बात करें तो इनकी चोंचें कैसी होती हैं, ऐसी कर्व्ड वाली और तीखी होती हैं जिससे ये आराम से मीट वगैरह को फाड़ सकें। A parrot has a very strong beak for cracking nuts. तोते की आपने देखी होगी बहुत ज़्यादा मजबूत चोंच होती है जिससे वो नट्स वगैरह तोड़ पाए, ठीक है। When a bird flaps its wings, it withers push the air back and downward so that the birds move forward and up. Together with the tail, the wings help the bird to steer, brake and land. ठीक है, अब यहाँ पे बर्ड्स के उड़ने का आपको मैं वो बताया गया मैकेनिज्म कि वो किस तरीके से उड़ते हैं। जब वो विंग्स ऐसे करते हैं तो वो ऊपर जाते हैं और इस तरीके से हवा को काटते हुए वो आगे बढ़ते हैं। Birds differ enormously in colour, size and shape. सब जो है अलग-अलग कलर के, अलग-अलग साइज के, अलग-अलग शेप्स के होते हैं। The largest bird, the ostrich, which can grow up to two and a half meters tall, cannot fly but can run very fast. अब जो सबसे बड़ा बर्ड है वो कौन है? ऑस्ट्रिच है, जो कितना 2 से 3 मीटर ऊंचा लंबा हो सकता है। और इसी वजह से क्या होता है, वो इतना हैवी होता है कि वो उड़ नहीं पाता, लेकिन वो काफ़ी तेज़ रफ्तार से भाग सकता है। The smallest bird is the humming bird which hovers in mid air and even flies backwards beating its wings at great speed. सबसे छोटी बर्ड कौन सी होती है? हमिंग बर्ड होती है, जो बैकवर्ड भी फ्लाई कर सकती है। Birds eat different types of food. For example, quails eat grass and parrots eat fruits and nuts. अब इनकी डाइट भी अलग-अलग होती है। जो क्वेल्स हैं वो घास खाती है और जो पैरट वगैरह होते हैं ये फ्रूट्स नट्स ये सारी चीज़ें खाते हैं। Because of only waterproof feather some birds can swim too. अब कुछ बर्ड्स ऐसे भी हैं जिनके फेदर वाटरप्रूफ होते हैं, पानी लगता ही नहीं है, जिसकी वजह से वो स्विम भी कर पाते हैं। These birds eat food like fish, snails and water plants. और ये जो बर्ड्स होते हैं ये क्या खाते हैं? मछलियाँ, स्नेल या वाटर में कुछ उगरा होता है वो सारी चीज़ें। Some birds like the heron can not swim but live on the edge of water. Some birds like the woodpeckers and bee eaters eat insect. ठीक है, अब हेरॉन जो है वो भी मछली खाती है लेकिन वो स्विम नहीं कर पाती, तो वो समुद्र या उसके तट पर से ही मछलियाँ पकड़ कर खाती है। ठीक है, आप दूसरे बर्ड्स हैं जैसे वुडपिकर्स हैं या बी ईटर्स हैं, ये कीड़े मकोड़े खाते हैं। Some large birds like the eagle kill the prey with their strong beak and claws. अब जो ईगल वगैरह होते हैं ये क्या करते हैं, इनकी बीक इतनी मजबूत और इतनी शार्प होती है और इनके क्लॉज पंजे भी इतने शार्प होते हैं कि उससे ही अपने शिकार को खा लेते हैं पकड़कर। Their eyesight is very good which enables them to see any small movement on the ground. ठीक है, उनकी आईसाइट, उनकी नज़र इतनी तगड़ी है ना कि वो इतने ऊंचाई पर उड़ते हैं तो भी उन्हें नीचे अपना शिकार दिख रहा होता है। Thus they can identify their prey from a long distance. और इस तरीके से वो अपने शिकार को पहले ही नज़र में रख लेते हैं बहुत ऊंची और दूर डिस्टेंस से भी। ठीक है, तो यहाँ पे बेसिकली आपको बर्ड्स के बारे में एक अच्छा सा पैसेज दिया हुआ है। अब इस पैसेज को आपने पढ़ लिया, ठीक है, दो बार आपने पढ़ना है, अच्छे से समझना है। उसके बाद अब क्या करना है, इसके क्वेश्चन एंड आंसर्स पर आओ। क्वेश्चन नंबर वन आपसे कह रहा है what kind of feet and claws do the birds have. ठीक है, यहाँ पे आपको देखो सात क्वेश्चन दिए, सात में से आपको कितने करने हैं, पाँच। ठीक है, सात में से आपको कितने करने हैं, पाँच। ठीक है, ठीक है, two into five equals to ten. तो आपको जो सात क्वेश्चन दिए हैं इसमें से आपको सिर्फ पाँच अटेम्प्ट करने हैं। हम सारे सॉल्व करेंगे, लेकिन आपको इनमें से जिसमें श्योरिटी है ना कि आपको इन पाँच के प्रॉपर कंफर्म है कि हाँ ये सही है आंसर, आप वही वाले अटेम्प्ट कर लेना। ठीक है, तो what kind of feet and claws do the birds have. ठीक है, तो कैसे उनके पैर और उनके क्लॉज होते हैं ये आपको बताना है। तो भाई यहाँ पे हमने कहाँ पढ़ा था कि उनके फीट और जो उनके क्लॉज हैं वो कैसे होते हैं, है ना, वो सारी चीज़ें आपको बतानी है। तो भाई हमने ये कहाँ पर पढ़ा था कि भाई birds have various kinds of beak, feet and claws according to their diet and way of life, है ना। पहली चीज़ तो आपने ये लिखनी है, ठीक है, पहली चीज़ तो आपने ये लिखनी है, तो आपने यहाँ से वन मार्क कर दिया। ठीक है, अब यहाँ पे आपसे क्या पूछा गया, उनके पैरों के बारे में पूछा गया और उनके पंजों के बारे में पूछा गया, ठीक है, तो अब उनके देखो पैरों और पंजे के बारे में कहाँ लिखा हुआ है।
ये रहा, ठीक है। यहाँ पे आपने लार्ज बर्ड्स के बारे में बता दिया कि लार्ज बर्ड जैसे ईगल वो क्या करते हैं, उनकी स्ट्रॉन्ग बीक और क्लॉज से पकड़ कर करते हैं, ठीक है। सारे आंसर आपको यहीं से ही ढूंढने हैं, है ना। और हमने हमिंग बर्ड के बारे में देखा था, तो हमिंग बर्ड के बारे में हमने क्या देखा था, ठीक है। इस तरीके से आपको क्या करना है, आंसर करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जितना दिया हुआ है उतना ही आपको लिख देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक तो ये दिया हुआ है, ठीक है, लेकिन आपको इससे ज़्यादा यहाँ कुछ नहीं दिया हुआ, तो आप इसमें चीज़ें ऐड कर सकते हो। जैसे बर्ड के जो फीट्स होते हैं उनको हम क्या बोल सकते हैं, they are also called as talons, ठीक है। उसके अलावा आप लिख सकते हो सम बर्ड्स हैव, uh, लिख ही देती हूँ मैं, some birds have smaller claws than the larger bird. और सम की जगह एक काम करो, इसको स्मॉल कर लो तो और सही आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो बोला गया है कि आपको अपना भी जो है वर्ड्स में आप जितना लिख सको लिख सकते हो। तो आपने क्या किया, जो मैंने वहाँ मार्क कराया वो लिखा, उसके अलावा लिख दिया they are also called as talons, small birds have smaller claws than the larger birds, ठीक है। Then how does a bird move forward and upward, how does a bird move forward and upward, ठीक है। ये हमने यहाँ पर देखा था, ये वाला, ये यहाँ से पूरा एज इट इज आप मार्क कर दोगे। When a bird flaps its wings, its feathers push the air back and downwards so that the birds move forward and up. Together with the tail, the wings help the bird to steer, brake and land. इतना आंसर आप एज इट इज यहाँ से वहाँ पर लिख दोगे, ठीक है। तो इस तरीके से अनसीन पैसेजेस में आप से आप कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे जो आपको फर्स्ट वाला आंसर था उसमें लिखना पड़ रहा था, है ना, तो आप हो सकता है कि भाई वो वाला छोड़ दो, है ना। आपने सेकंड वाला आपको बिल्कुल कंफर्म है कि आपने वो लिख लिया है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, what is said about the largest bird, ठीक है। लार्जेस्ट बर्ड के बारे में क्या बात हुई है, तो लार्जेस्ट बर्ड कौन है, ऑस्ट्रिच। तो ऑस्ट्रिच के बारे में क्या बात हुई है, यहाँ से देखो थर्ड का आंसर भी तुम्हें मिल गया। The largest bird the ostrich which can grow up to two and half metres tall can not fly but can run very fast, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से आप पूरा लिख सकते हो कि लार्जेस्ट बर्ड के बारे में क्या बात हुई है, तो आपने यहाँ से एज इट इज कॉपी करके यहाँ लिख दिया। What is rare about the way a humming bird flies? Humming bird जिस तरीके से उड़ती है उसमें अलग क्या है, है ना। तो आ जाओ, हमिंग बर्ड वाला भी हमने यहीं पढ़ा था, आ, ये रहा। The smallest bird is the hummingbird which hovers in mid air and even flies backwards beating its wings at great speed, ठीक है। तो भाई जो बाकी जो बर्ड्स हैं, हमने जब इनके बारे में पढ़ा था तो वो क्या करती हैं, अपने फेदर को इस तरीके से पुश करती हैं कि वो आगे की तरफ बढ़े, है ना। लेकिन जो हमारी हमिंग बर्ड है वो बैकवर्ड्स भी फ्लाई कर सकती है। तो आप इसका आंसर कैसे लिखोगे, द हमिंग बर्ड विच हटा दोगे यहाँ से, ठीक है, ये हटा दोगे। The humming bird hovers in mid air and even flies backwards beating its wings at great speed, ठीक है। इस तरीके से यहाँ से आप अपना आंसर बनाकर लिखोगे, ठीक है। ये आपका फोर्थ हो गया। How is the body of a bird design, ठीक है, जो बॉडी होती है बर्ड की वो किस तरीके की बनी हुई होती है, ये हमने कहाँ पर देखा था, यहाँ पर देखा था, ये रहा the body of the birds, ये रहा fifth. The body of the birds are designed to be as light as possible, like hollow bones and a streamlined body, which help them in flying. Simple इस तरीके से आपको यहीं के यहीं आपके आंसर मिल जाएंगे। अब देखो आपको क्या हुआ, फर्स्ट वाले का आंसर इतना प्रॉपर नहीं मिला, उसमें लिखना पड़ा आपको, तो आप चाहो तो वो छोड़ देना, क्योंकि आपको बाकी सारे तो कंफर्म है कि हाँ आप सही लिख रहे हो क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है, तो आप चाहो तो फर्स्ट वाला छोड़ देना, ठीक है। क्योंकि होता है भाई चलो मैंने तो यहाँ पर मुझे नहीं मिला तो मैंने अपना बनाकर लिख दिया, बट अगर नहीं समझ आ रहा, क्योंकि नहीं पता होता बहुत से लोगों को कि टैलन भी बोला जाता है उनके पंजों को, तो आप ये वाला छोड़ देना। आपने कितने कर लिए, आपने सेकंड कर लिया, थर्ड कर लिया, फोर्थ कर लिया, फिफ्थ कर लिया, चार तो आपने ऑलरेडी कर लिए। अभी भी आपके पास दो ऑप्शन है, इन दोनों में से जो भी आंसर आपको आता हो वो कर देना और आपके पांच क्वेश्चन यहाँ पर हो जाएंगे। How can the large birds like eagle identify their prey from a long distance, ये रहा आंसर नीचे के नीचे ही, है ना। तो आप इसका आंसर कहाँ से लिखोगे, यहाँ से लिखना पूरा, ठीक है। द ईगल किल द प्रे, ठीक है, पूरा लिखना है यहाँ से। Sixth, the eagle kill the prey with their strong beak and claws. Their eyesight is very good which enables them to see any small movement on the ground, thus they can identify their prey from a long distance, ठीक है। ये पूरा आपका आंसर आप यहाँ पर लिखोगे, ठीक है। तो आपको सिक्स्थ का भी मिल गया, आपके पांच क्वेश्चन तो यूं ही हो गए। चलो हम ये वाला भी सॉल्व कर लेते हैं, आपको सिर्फ पांच ही करने हैं, ध्यान रखना, ठीक है।
Find the word or phrase in the passage which means the same as made. Made है ना, मेड वाला यहाँ पर आपको इस पैसेज में कौन सा वर्ड है जो सेम मीनिंग दे रहा है, ठीक है। अब वो कोई वर्ड भी हो सकता है या पूरा एक फ्रेज भी हो सकता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो, bodies are covered with, uh, made, ये रहा डिजाइंड, ठीक है, ये रहा सिंपल डिजाइंड मेड, है ना। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको मिल गया, तो आपने सेवेंथ वाला भी सॉल्व कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर डिजाइंड किस कॉन्टेक्स्ट में बोला गया था भाई वो भी समझा देती हूँ, कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। यहाँ पे किस कॉन्टेक्स्ट में बोला गया, मेड का मतलब होता है बना हुआ होना या इस तरीके से बनाई गई है। तो यहाँ पर उनकी बॉडी इसी तरीके से बनाई गई है जिसका सेकंड जो हमें वर्ड है वो क्या मिल गया है, डिजाइंड, ठीक है। तो सेम मीनिंग के इस तरीके से जब हमें वर्ड्स मिलते हैं तो आप ये वाला भी कर सकते हो। तो हमने यहाँ पर ऑलरेडी छः क्वेश्चंस थे जो तुम्हें कंफर्म है कि तुम सही लिख सकते हो, तुम्हें उसमें से भी पाँच करने हैं, तो आराम से जो तुम्हें ईजी लगे वो तुम कर लेना, ठीक है। क्लियर है। यहाँ पर इस तरीके से अनसीन पैसेजेस किए जाते हैं और मैं भी आपके साथ ही यहाँ पर सॉल्व कर रही हूँ पेपर, ये पहली बारी, ठीक है। अब उसके बाद देखो यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर एट और नाइन के लिए एक पैसेज दिया गया है। पहले हम पैसेज पढ़ेंगे, फिर हम पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर एट और नाइन क्या कह रहे हैं, ठीक है। तो conversation is indeed most easily teachable of all arts. All you need to do in order to become a good conversationalist is to find a subject that interests you and your listeners. ठीक है, तो सॉरी कॉन्वर्जेशन, माय मिस्टेक, ठीक है। कॉन्वर्जेशंस जो है वो सबसे इजी चीज़ है, है ना। और अगर आपको एक कॉन्वर्जेशनलिस्ट बनना है तो उसके लिए आपको बस क्या करना है, आपका जिस टॉपिक में इंटरेस्ट है आपको वो टॉपिक ढूंढना और उसके बारे में बात करनी है, है ना, लोगों से। There are for example numberless hobbies to talk about, but the important thing is that you must talk about other fellows hobbies rather than your own. बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके बारे में आप बात कर सकते हो, हॉबीज़ है जिनके बारे में आप बात कर सकते हो, लेकिन अगर आपको एक अच्छा कॉन्वर्जेशनलिस्ट बनना है तो आप दूसरों की हॉबीज़ के बारे में ज़्यादा बात करो। Therein lies the secret of your popularity. Talk to your friends about the things that interest them and you will get a reputation for good fellowship, charming wit and a brilliant mind. आप देखो, अगर आप अपनी हॉबीज़ के बारे में बात करोगे तो हो सकता है सामने वाला को इंटरेस्ट ना आए, लेकिन अगर आप उसके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग बात करोगे तो उसको डेफिनेटली इंटरेस्ट आएगा और उससे क्या हो गया, आप पॉपुलर भी होगे, आपकी अच्छी फेलोशिप भी बनेगी और आपकी एक रेप्यूटेशन भी बनेगी। It is just as important to know what subjects to avoid and what subjects to select for good conversation. ठीक है, बस आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको कौन से सब्जेक्ट्स अवॉइड करने हैं और कौन से सब्जेक्ट्स के बारे में बात करनी चाहिए एक अच्छी कॉन्वर्जेशन के लिए। If you don't want to be set down as a wet blanket or a bore, be careful, avoid certain unpleasant subjects. ठीक है, अगर आपको जो है कोई बोरिंग इंसान नहीं बनना या फिर आपको कोई बुरा आपको ना बोल दे, तो इसके लिए आपको कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिनके अवॉइड करना होगा। Avoid talking about yourself, अपने बारे में बात ना करें unless you are asked to do so, क्योंकि देखो इससे क्या होगा, लोगों को लगेगा कि यार ये तो अपने बारे में ही बात करता है, इसको हम में कोई इंटरेस्ट नहीं है, हमसे कोई लेना देना नहीं है। अगर जब तक आपसे पूछा ना जाए आप अपने बारे में बात करना अवॉइड करें, ठीक है। People are interested in their own problems, not in yours. Sickness और डेथ बोर्स एवरीबडी, ठीक है। उसके अलावा दूसरी चीज़ कि भाई लोगों को जो है अपनी प्रॉब्लम्स बहुत है, जो आपकी सुनेंगे तो आप प्रॉब्लम्स के बारे में बात करना अवॉइड करें, है ना। बीमारियाँ, डेथ, ये सारी चीज़ों के बारे में भी बात करना अवॉइड करें अगर आपको एक अच्छा कॉन्वर्जेशन स्टार्ट करना है तो। The only one who willingly listens to such talk is the doctor, but he gets paid for it, ठीक है। ये सिकनेस और डेथ के बारे में सिर्फ एक ही ऐसा इंसान है जो बात करना पसंद करेगा और वो होगा डॉक्टर, जो भी इसके लिए आपसे ही पैसे लेगा। To be a good conversationalist, you must know not only what to say, but how to say it. अगर आपको एक अच्छा कॉन्वर्जेशनलिस्ट बनना है तो आपको सिर्फ ये नहीं ध्यान रखना कि आपको क्या बोलना है, कैसे बोलना है, आपका एटीट्यूड, आपके मैनर्स भी बहुत मायने रखते हैं, ठीक है। Be mentally quick and witty, but don't hurt others with your wit, ठीक है। काफ़ी आपको एक तो क्विक होना पड़ेगा और आप में बुद्धि भी होनी चाहिए, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप अपनी समझदारी और अपनी बुद्धि की, की से दूसरों को क्या करो, हर्ट करो। Finally, try to avoid mannerism in your conversation. Don't bite your lips or click your tongue or roll your eyes or use your hands excessively as you speak. ठीक है, उसके अलावा कुछ जो आपकी आदतें हैं, है ना, अपने नेल्स नहीं बाइट करने, ज़्यादा हैंड जेस्चर्स वगैरह यूज़ नहीं करने हैं, है ना, आईज रोल नहीं करनी है, ये सारी चीज़ें भी बुरी लगती हैं। Don't be like that Frenchman who said how can I talk if you hold my hand. ठीक है, उस फ्रेंच इंसान की तरह मत बनो जो ये कहता था कि भाई अगर तुम मेरे हाथ ही, अ, रोक लोगे तो मैं बोलूँगा कैसे, ऑब्वियसली तुम्हें तो मुंह से बोलना है ना। तो यहाँ पे आपको एक क्या दिया हुआ था, पैसेज दिया हुआ था, अब उसके बेसिस पे दो क्वेश्चंस है। तो on the basis of your reading of the above passage make notes on it in point only using abbreviations wherever necessary. तो यहाँ पे बेसिकली आपको क्या करना है, नोट मेकिंग करना है। नोट मेकिंग मैंने आपको सिखाया हुआ है। नोट मेकिंग में हम क्या करते हैं, जो भी पैराग्राफ्स होते हैं हम पहले उनको अलग कर देते हैं, उसमें से टॉपिक ढूंढते हैं, हेडिंग ढूंढते हैं, सब हेडिंग ढूंढते हैं, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली सबसे पहली चीज़ क्या ढूंढते हैं, ये जो पूरा जो लिखा हुआ है इसका टाइटल क्या होगा। और टाइटल ढूंढने के लिए सबसे ईजी चीज़ क्या होती है कि भाई ये जो पूरा हमने पैसेज पढ़ा है किस बारे में था, ठीक है। तो पहली चीज़ टाइटल, तो टाइटल क्या होगा, how to be a good conversationalist, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपको क्या करना था, एक कॉन्वर्जेशनलिस्ट बनना था, और एक अच्छा कॉन्वर्जेशनलिस्ट कैसे बनोगे वही चीज़ें यहाँ पर हमने देखी थी, ठीक है। उसके बाद हम अगर पहले पैराग्राफ में वापस आएँ तो हमें क्या करना चाहिए एक अच्छा कॉन्वर्जेशनलिस्ट बनने के लिए, ठीक है। अगर हमें एक अच्छा कॉन्वर्जेशनलिस्ट बनना है तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, हमने कहाँ पढ़ा था, स्टार्टिंग में पढ़ा था all you need to do, तो क्या करना चाहिए, वो वाली चीज़ें क्या क्या है। एक तो सब्जेक्ट जो इंटरेस्ट करे आपको भी और आपके सुनने वालों को भी, है ना। उसके अलावा क्या क्या चीज़ें आपको अपने दोस्तों की या जो भी आपके साथ है उनकी हॉबीज़ के बारे में बात करनी चाहिए, है ना, अपने फ्रेंड के इंटरेस्ट के बारे में बात करनी चाहिए, है ना। यही वाली चीज़ें हमने देखी थी। तो हमने क्या किया है, इसमें हेडिंग डाली व्हाट टू डू। अब देखो उस हेडिंग के अंदर अगर सब हेडिंग है और उसके अंदर सब सब हेडिंग है तो वो तुम्हें पता है कि कैसे डालनी होती है। हेडिंग को हम वन टू थ्री से डालते हैं, हेडिंग, उसके बाद सब हेडिंग्स को हम कैसे डालते हैं, ए बी सी से डालते हैं, ठीक है। उसके अलावा अगर उस सब हेडिंग में सब सब हेडिंग होती है तो उसको हम कैसे डालते हैं, रोमन नंबर्स में डालते हैं, ठीक है। तो what to do, what to do में आपने क्या किया, टॉपिक्स के बारे में बात किया। वो टॉपिक्स क्या क्या हो सकते हैं, हॉबीज़ हो सकती हैं या फिर दूसरे अगले पर्सन की पर्सनालिटी के हिसाब से उसके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग हो सकती हैं, ठीक है। तो आपने यहाँ पर सब हेडिंग में सब सब हेडिंग डाली। उसके अलावा आपको क्या क्या होना चाहिए, मेंटली क्विक और विटी होना चाहिए, हमने लास्ट उसमें पढ़ा था। उसके अलावा हमें दूसरों की प्रॉब्लम्स को सुनना चाहिए, ये हमने पढ़ा था कि एक अच्छा कॉन्वर्जेशनलिस्ट बनने के लिए आपको क्या क्या करना चाहिए, ठीक है। अब क्या नहीं करना चाहिए, क्या अवॉइड करना चाहिए, तो व्हाट नॉट टू डू हमने डाली सेकंड हेडिंग। उसमें हमने डाला कि भाई टॉपिक्स क्या क्या अवॉइड करने चाहिए। तो टॉपिक क्या क्या अवॉइड करने चाहिए, खुद के बारे में बातचीत, खुद की हॉबीज़, खुद की प्रॉब्लम के बारे में, सिकनेस और डेथ के बारे में बात करना अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। अनप्लेजेंट टॉपिक्स जो अच्छे नहीं होते उनके बारे में बात नहीं करना चाहिए। और क्या नहीं करना चाहिए, दूसरों को हर्ट नहीं करना है और मैनरिज्म से भी दूर रहना है। अब यहाँ पे मैनरिज्म के अंदर भी चीज़ें बताई गई थी कि क्या क्या अवॉइड करना है। तो भाई मैनरिज्म के अंदर क्या क्या अवॉइड करना है आपको, आपने यहाँ पर डाली सेकेंड सब हेडिंग बी करके, है ना। फिर उसके अंदर सब हेडिंग्स, सब सब हेडिंग्स डाली आपने। तो मैनरिज्म में क्या क्या अवॉइड करना है, लिप्स बाइट करना, नेल्स बाइट करना, टंग क्लिक करना, आईज रोल करना, हा-, हाथों का ज़्यादा यूज़ करना, ठीक है। और जो फ्रेंचमैन था उसने जिस तरीके से किया था उसको अवॉइड करना। अब इसका रिजल्ट क्या निकल कर आएगा, आपने वो चीज़ भी डाल दी, सी करके आपने नेक्स्ट सब हेडिंग डाली, तो रिजल्ट क्या आएगा, पॉपुलैरिटी आएगी, गुड फेलोशिप के लिए आप पॉपुलर होगे, फेमस होगे, ठीक है, फेलोशिप।
ठीक है, चार्म, विट और आपका माइंड भी देखा जाएगा ना, उस सब के लिए आप क्या होगे, फेमस हो जाओगे। तो इस तरीके से आप कभी भी कोई भी अगर आपको पैसेज दिया जाता है उसमें आप चीज़ों में क्या करते हो, सबसे पहले तो उसका टाइटल ढूंढोगे कि किस बारे में बात हुई है। उसके बाद आपको मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, जब आप हेडिंग यूज़ करो तो उसको अंडरलाइन कर दो और वन टू थ्री नंबर से हम उसको डिनोट करेंगे। उस हेडिंग के अंदर कोई सब हेडिंग है तो उसको हम कैसे लिखेंगे, पैरेंथेसिस ब्रैकेट्स के अंदर ए बी सी डी ऐसे करके लिखेंगे। अगर उन सब हेडिंग्स के अंदर भी कुछ सब सब हेडिंग्स हैं तो उसको आप रोमन न्यूमरल्स में लिखोगे, ठीक है। इस तरीके से आप सिंपली क्या करते हो, नोट मेकिंग करते हो। नोट मेकिंग में क्या होता है, आप की यूज़ करते हो, एब्रीविएशन यूज़ करते हो, मतलब जो भी वर्ड्स बड़े होते हैं उनको छोटा करके लिखते हो। जैसे हमने यहाँ पर देखा, हमने कितने सारे वर्ड्स थे छोटे करके लिखे थे। अब आपको उनके बारे में भी देना ज़रूरी है कि आपने क्या एब्रीविएशंस यूज़ की थी, तो या तो आप एब्रीविएशन लिख दो या की लिख कर बता दो, ठीक है। तो आपने क्या क्या यूज़ की थी, इंट लिखा था, इंट किसके लिए लिखा था, इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के लिए लिखा था, है ना। एसीसी लिखा था आपने अकॉर्डिंग के लिए। अच्छा एक सेकेंड ना, मैंने यहाँ सही कर दिया इसको, मजबूर है तुम्हारी मैम ना, अगर स्पेलिंग गलत दिखती है तो वो करेक्ट करती ही करती है, ठीक है। तो यहाँ हाँ हमें एब्रीविएशन यूज़ करनी थी, ठीक है। पर्सनैलिटी को हमने कैसे पर्सनैलिटी के लिए लिखा था, योर सेल्फ हमने इस तरीके से लिखा था, योर के लिए हमने यू आर लिखा था, ठीक है। फेलोशिप का फेलोशिप और मैनरिज्म इस तरीके से। तो यहाँ पे आपको मतलब करेक्ट स्पेलिंग्स या जो भी शॉर्ट फॉर्म है उसको फुल फॉर्म में कन्वर्ट करके लिखना होगा कि आपने कहाँ कहाँ पर क्या क्या एब्रीविएशन यूज़ की थी, ठीक है। अब इसमें देखो क्वेश्चन नंबर नाइन भी तुमसे पूछा गया था। तो क्वेश्चन नंबर नाइन बोला गया था जो आपने पैसेज पढ़ा उसको चालीस से पचास वर्ड के अंदर क्या करना है, समराइज करना है। तो आपका ये वाला क्वेश्चन कितने मार्क्स का था, पाँच मार्क्स का था, और ये वाला क्वेश्चन आपका तीन मार्क्स का था, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जो आपने पढ़ा है पूरा पैसेज उसको समराइज करना है एक छोटे से पैराग्राफ में। तो आपने टॉपिक डाल दिया how to be a good conversationalist, वही सेम आपका टॉपिक हो गया। अब यहाँ पे उसको छोटा करके लिखना है, तो being a good conversationalist is the key to being popular, हमने यही देखा क्योंकि रिजल्ट हमारा यही था, पॉपुलर होना, ठीक है। अब आपको एक अच्छा कॉन्वर्सेशनलिस्ट बनना है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, one should know what topics can interest the person you are speaking to. Talking about their hobbies is a good start. आपको दूसरों के इंटरेस्ट के बारे में पता होना चाहिए कि उनको क्या पसंद है, उनके हॉबीज़, उनके इंटरेस्टेड टॉपिक्स के बारे में अगर आप कॉन्वर्जेशन स्टार्ट करोगे तो उससे क्या होगा, एक अच्छा कॉन्वर्जेशन स्टार्ट होगा। कॉन्वर्सेशनलिस्ट।
Avoid talking about yourself, अपने बारे में, अपनी हॉबीज़, अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में बात करना अवॉइड करना है। विटी कमेंट्स आप ऐड कर सकते हो, लेकिन दूसरों को हर्ट नहीं करना, उनके सेंटिमेंट्स को हर्ट नहीं करना है ऐसे विटी कमेंट्स ऐड करके। अननेसेसरी मैनरिज्म अवॉइड करना है और ये सब करने से आप एक अच्छा फेलो बन सकते हो। तो इतना छोटे तरीके से आपको क्या करना है, यहाँ पर समराइज करना है उस पैसेज को। तो आपने क्या किया, बस जो इम्पोर्टेंट यहाँ से आपने जो नोट्स बनाए थे बस वही नोट्स को आपने यहाँ पर लाइन में पुट किया है, ठीक है। छोटे छोटे टॉपिक्स में इस तरीके से आपने यहाँ पर उसको समरी की, की फॉर्म में बना दिया है, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट आपका सेक्शन बी है। सेक्शन बी आपका ग्रामर वाला राइटिंग सेक्शन हो जाता है, ठीक है। अब ये देखो आपका तीन मार्क का क्वेश्चन है। यू आर नारायण और Namrata, the cultural secretary of Marwari plus two high school Ranchi, write a notice in about 60 to 70 words informing the students about annual sports to be held shortly. लड़के हैं तो नारायण लिखेंगे, लड़की है तो नम्रता लिखेगी। स्कूल का नाम आपको दिया हुआ है, टॉपिक आपको दिया हुआ है, नोटिस का आपको मैंने बता रखा है कि आपको क्या करना होता है। हमेशा नोटिस बॉक्स में आता है, है ना, हमेशा वो बॉक्स बनाओगे। सबसे पहले स्कूल का नेम, स्कूल का नेम आपने कैपिटल में डाल दिया, Marwari plus two high school, ठीक है, रांची का है तो रांची। उसके बाद हम नोटिस लिखते हैं कैपिटल लेटर्स में। नोटिस लिखने के बाद हम यहाँ साइड में डेट डालते हैं, लेफ्ट साइड में। डेट का फॉर्मेट होता है आपका मंथ का पूरा नाम, फिर डेट और फिर जो भी आपका ईयर है। अभी जैसे 2024 है तो 2024, ठीक है। उसके बाद आपका जो भी टॉपिक है यहाँ पर कि भाई एनुअल स्पोर्ट्स डे के बारे में आपको बात करनी है तो आपने वो टॉपिक डाल दिया। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको इन्फॉर्म करना है स्टूडेंट्स को। तो आपने लिखना शुरू करा, this is to inform all the students that the annual sports day is on. अब जो भी यहाँ डेट डालो उससे 15-20 दिन आगे की डेट डालना है या अगले मंथ में कोई डेट डाल देनी है। जैसे यहाँ सितंबर 11 है तो मैंने यहाँ क्या डाल दी 15 दिसंबर, है ना, तुम्हें टाइम मिल जाएगा भाई जिनको भी प्रिपेयर करना है उसके लिए, ठीक है। ईयर डाल दिया। Students interested in athletics, games, drills can give their names by 30 December. यहाँ पे आप ऑब्वियसली स्पोर्ट्स डे तो आपने स्पोर्ट वाली चीज़ें डाल दी कि जो जो बच्चा इंटरेस्टेड है वो 30 नवंबर तक अपने नाम दे दे, ठीक है। So that practice can be started, ताकि प्रैक्टिस शुरू की जा सके। For further details please contact the undersigned. ये लाइन तो मैंने आपको बोला ही है कि आपको याद रखनी है कि आगे डिटेल्स चाहिए या कुछ मिला है या कुछ खोया है तो अंडरसाइन को कॉन्टैक्ट करें, ठीक है। आप अगर लड़के हैं तो नारायण लिख देना, लड़कियां हैं तो नम्रता, और आप क्या हो, स्पोर्ट्स सेक्रेटरी हो, कल्चरल सेक्रेटरी हो, तो आप वो लिख दोगे यहाँ पर, ठीक है। इस तरीके से आपको सिंपल एक नोटिस लिखना होता है और नोटिस 50-60 वर्ड से ज़्यादा का नहीं होता, ठीक है। सिंपल तरीके से आपने नोटिस लिख दिया।
अगर आपको नोटिस नहीं आ रहा लिखना, है ना, वो वाला नोटिस नहीं आ रहा लिखना, तो आपको ऑप्शन दिया गया है या तो वो करो या ये करो, ठीक है। यहाँ पे आपको लिखा गया है कि आप सोनम या सुमन हो, स्टूडेंट हो क्लास ट्वेल्थ की, yesterday during lunch break you misplace your notebook, ठीक है। आप कल क्या हुआ था, जो रिसेस टाइम था आपका, उसमें आपने अपनी नोटबुक जो है वो कहीं रख दी। You want to get it back, write a notice for the school notice board. अब कोई चीज़ खोती है तो हम लॉस्ट लिखते हैं, है ना, कोई चीज़ मिलती है तो हम फाउंड लिखते हैं। तो वही चीज़ सबसे पहले आपने स्कूल का नाम दे दिया। स्कूल का नाम अगर आपको वहाँ गिवन नहीं है क्वेश्चन में तो आप अपना लिख दोगे। आपने नाम लिखा, उसके बाद हम नोटिस लिखते हैं, नोटिस के बाद हम डेट डालते हैं, डेट का फॉर्मेट ये होता है, उसके बाद कुछ खोया है तो लॉस्ट, ठीक है। आप यहाँ पे आपने लिखना शुरू किया, my notebook was lost yesterday in the classroom during lunch break. वहाँ से सेम लाइन उठा के आपने यहाँ लिख दी कि मेरी नोटबुक जो है वो खो गई थी कल, है ना, क्लासरूम में लंच ब्रेक के टाइम। अब यहाँ पे जब भी कोई चीज़ खोती है तो हम उसके क्या देते हैं, उसके बारे में बताते हैं। तो it is a pink Classmate notebook, ठीक है, पिंक कलर की क्लासमेट कंपनी की नोटबुक है with a golden brown stripes, और उसके ऊपर जो है गोल्डन ब्राउन स्ट्राइप्स हैं, ठीक है, with golden brown stripes. My name is written on the back of it, back पे मेरा नाम भी लिखा हुआ है। Anybody who finds it should contact the undersigned, जिसको भी मिले वो अंडरसाइंड को कॉन्टेक्ट करे, या फिर इन्फॉर्म एट मोबाइल नंबर, या फिर इस नंबर पे मिले, या फिर डायरेक्टली स्कूल में कांटेक्ट करे, मतलब डायरेक्टली मुझे ला के दे दे। सोनम या सुमन लिखोगे, उसके बाद पूरा नाम लिखोगे, जैसे जो भी नाम है, सोनम शर्मा, सुमन खन्ना, जो भी हो, पूरा पूरा नाम लिखोगे और अपनी क्लास डालोगे और बॉक्स में एक नोटिस लिखोगे। ये हमेशा याद रखना, नोटिस बॉक्स में आता है, बहुत ईजी है नोटिस, और नोटिस आता ही है, ठीक है। तो नोटिस राइटिंग कर लेना। उसके बाद आपसे नेक्स्ट जो है वो क्या बोला गया है कि जो भी यहाँ लिखा है उसमें से आपको कोई दो अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, रिपोर्ट लिखनी है, है ना, किसको, कि भाई एजुकेशनल मिनिस्टर आपके स्कूल में आए थे, उसके लिए आपको एक रिपोर्ट लिखनी है क्योंकि वो आपके स्कूल मैगजीन में छपेगी, ठीक है। लड़का है तो श्याम, लड़की है तो श्यामली ऑफ क्लास ट्वेल्थ, ठीक है। तो कभी भी रिपोर्ट लिखी जाती है तो क्या किया जाता है, सबसे पहले उसका टॉपिक डाला जाता है कैपिटल लेटर्स में। तो क्या था topic, visit of the educational minister, तो वो लिखो, या फिर एजुकेशनल मिनिस्टर्स विजिट, इस तरीके से टॉपिक डालोगे। फिर बाय लाइन डलती है, बाय लाइन में आप क्या डालते हो, नाम डालते हो, लड़का है तो श्याम डालेगा, लड़की है तो श्यामली डालेगी। उसके बाद आप, क्योंकि आपको और कोई यहाँ डिटेल्स नहीं गई है तो आप अपने हिसाब से डिटेल्स बनाकर लिख सकते हो। तो last Sunday annual prize distribution function was organised in our school. In order to make this event successful, a lot of preparations were made by students and teachers. तो भाई लास्ट संडे को क्या था, एनुअल प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन था हमारे स्कूल में, ठीक है। उसको और अच्छा बनाने के लिए बहुत सारी प्रिपरेशंस की गई थी। The education minister of the state had come, ठीक है, एजुकेशन मिनिस्टर भी आए थे स्टेट के चीफ गेस्ट के रूप में। It was a matter of great pride for us, हमारे लिए काफ़ी गर्व की बात थी। Therefore the school building was decorated like a bride, ठीक है। ये लाइन लिखना चाहो तो लिखो, नहीं लिखनी तो मत लिखो कि दुल्हन की तरह स्कूल की बिल्डिंग को सजाया गया था।
The parents of the students and other respected people of the city were invited to grace the occasion. बच्चों के माता पिता और दूसरे जो भी और लोग थे उनको बुलाया गया था। Function had to be started at ten, ten A M sharp. Function जो है वो 10 बजे शुरू होना था। चीफ गेस्ट टाइम पर आ गए थे। Our principal and some members of school management welcomed him with bouquet of flowers. ठीक है, प्रिंसिपल और कुछ स्कूल के मैनेजमेंट स्टाफ जो हैं वो मिलकर उन्होंने उनका welcome किया, गुलाब का गुलदस्ता या कोई भी फ्लावर का गुलदस्ता उनको देकर। The chief guest distributed the prize to the winners for the respective fields. Chief guest ने सबको प्राइजेस दिए। Then he delivered a very motivating speech. उनके बाद उन्होंने एक बहुत अच्छी स्पीच दी। He advised all the student to work harder in life to get sure success. We appreciated with large loud cheers. The function ended with national anthem. जैसे कि आपके स्कूल में नॉर्मली कोई फंक्शन होता है वही वाली चीज़ें आपको यहाँ डालनी है कि भाई पहले प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन हुआ, उसके बाद जो है उन्होंने एक स्पीच दी, हमने जो है वो तालियां बजाई, उसके बाद फंक्शन का एंड कैसे हुआ, एनुअल फंक-, नेशनल एंथम से। ठीक है, इस तरीके से अगर आपको डिटेल्स नहीं दी गई है तो जिस तरीके से आपके स्कूल में कोई भी फंक्शन होता है वो वाली चीज़ें आपने यहाँ पर डाल देनी है और बस यहाँ पर आपकी रिपोर्ट फिनिश हो जाती है। ठीक है, write a letter to the editor of the Telegraph Ranchi complaining about the poor construction of roads. ठीक है, यहाँ पे देखो आपको कितने क्वेश्चन दिए हुए हैं, टोटल 3 क्वेश्चन दिए हुए हैं, 3 में से आपको 2 करने हैं, है ना। या तो आपको रिपोर्ट राइटिंग करनी है, है ना, और लेटर करना है, लेटर टू द एडिटर, क्योंकि ये तो आता ही है, आपको पता ही है। ठीक है, अगर इन दोनों में से कुछ नहीं आता तो फिर तीसरा ऑप्शन है आपके पास आर्टिकल लिखने का। तो 3 चीज़ें हैं, 3 में से आपको कोई 2 करनी है। ठीक है, आपको यही बोला गया था स्टार्टिंग में। ठीक है, तो दूसरा आपको क्या बोला गया है, दूसरा आपको बोला गया है लेटर टू द एडिटर को एक लेटर लिखना है। कहाँ के एडिटर हैं, द टेलीग्राफ के। ठीक है, किस बारे में, पुअर कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड्स के बारे में उनको कंप्लेन करनी है। आपका नाम दिया हुआ है, कविता या कीर्ति आप नाम लिखोगे, और आपका एड्रेस दिया हुआ है। तो कोई भी लेटर हो, सबसे पहली चीज़ क्या आती है, सेंडर्स एड्रेस। सेंडर्स एड्रेस, जो लेटर लिख रहा है उसका एड्रेस आपको क्वेश्चन में गिवन है, आपको मैंने फॉर्मेट अच्छे से बता रखा है, उसी फॉर्मेट के साथ आप काम करोगे। हाउस नंबर 45 आनंद विहार रांची, आपने एड्रेस डाला, एक स्पेस दोगे, स्पेस के बाद डेट डालोगे, डेट का फॉर्मेट मंथ पूरा, फिर डेट और फिर ईयर कॉमा लगा के। ठीक है, उसके बाद फिर एक गैप देते हैं हम, स्पेस देने के बाद अब एडिटर है तो the editor कहाँ के एडिटर है वो डालोगे नीचे, द टेलीग्राफ, और रांची के हैं तो रांची। ठीक है, जो दिया हुआ है वैसा का वैसा आप लिख दोगे। फिर से एक गैप दोगे, उसके बाद सब्जेक्ट आता है। सब्जेक्ट क्या है आपका, कंप्लेन है किसके, पुअर कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड्स के बारे में, तो complaint against the poor construction of roads. फिर एक स्पेस दोगे, उसके बाद सैल्यूटेशन आता है। सैल्यूटेशन में आपने लिखा सर या मैम, जो अगर आपको पता है कि भाई एडिटर जो है वो सर है या मैम है, उस हिसाब से कॉमा लगाओगे। फिर एक गैप दोगे, गैप देने के बाद फिर आपका जो है कंटेंट या बॉडी जो होती है लेटर की वो शुरू होती है। अब यहाँ पर देखो हमेशा आप किस तरीके से बात करोगे अगर कोई एडिटर है तो Please allow me to use the column of your esteemed newspaper to bring to the notice of the concerned authorities the poor condition of roads in our locality. और आपने लोकेलिटी का नाम दे दिया, ठीक है, कि भाई मुझे जो है इस चीज़ की परमिशन दे कि आपका जो न्यूज़पेपर है उसके कॉलम में मैं कुछ ऐसा लिख सकूँ जिससे जो अथॉरिटीज़ हैं हमारे लोकेलिटी की, जिनका मतलब अंडर आती है, उनका ध्यान इस प्रॉब्लम की तरफ जाए। The roads here are in terrible conditions. अब देखो यहाँ पर आप अपने हिसाब से लिख सकते हो पुअर कंडीशंस क्या क्या होंगी रोड की, गड्ढे हो रहे हैं, उबड़ खाबड़ रोड है, एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, पानी भर जाता है, यही सारी चीज़ें लिखोगे। वही आपको यहाँ लिख देना है कि the roads here are in terrible conditions, they have not been repaired for quite some time now. काफ़ी बुरी हालत है रोड्स की, उनको काफ़ी टाइम से रिपेयर नहीं किया गया है। The potholes on the roads are a major cause of concern. जो वहाँ पर गड्ढे हुए हुए हैं वो सबसे बड़ा मतलब चिंता का कारण है। Not only do they slow down the traffic but also cause several accidents. ना ही वो उससे क्या होता है, है ना, सिर्फ यही नहीं कि ट्रैफिक ज़्यादा हो जाता है, बल्कि उससे वहाँ पर एक्सीडेंट्स भी हो जाते हैं। As a result we have been witnessing huge traffic jams in peak hours. ठीक है, इसकी वजह से क्या हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक हो जाता है। During monsoons these, these potholes become the breeding ground for mosquitoes as they are perpetually filled, filled with water. अब जब बारिश होती है बरसात के टाइम में, ये जो होल इनमें इतना पानी भर जाता है जिसकी वजह से मॉस्किटोज जो हैं वो इसमें पैदा हो जाते हैं और मलेरिया वगैरह और आगे प्रॉब्लम होती है। We have tried to bring this problem to the notice of the concerned authorities in the past too. हमने पहले भी जिनके अंडर ये लोकेलिटी आती है वहाँ पर कंप्लेन की है, उनको ब-, बोला है, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया। However all our efforts have gone in vain so far, है ना, सारे हमारे जो भी एफर्ट्स थे वो व्यर्थ हुए। We hope that the authorities will take some concrete action this time. लेकिन अगर हम यहाँ पर से लिखेंगे तो हो सकता है कि भाई इस बार कोई एक्शन लिया जाए। फिर से आप एक स्पेस दोगे योर्स ट्रूली, और फिर आपने जो भी अगर आपको कोई नाम दिया है तो वो, अदरवाइज अब आपका नाम लिख दोगे। और इस तरीके से लेटर टू दी एडिटर यहाँ पर फिनिश हो जाता है। ठीक है, तो मैंने आपको बोला ही है कि notice, letter to the editor ये तो बहुत ज़रूरी है, इनको तो आपको करना ही है। तो देखो आपका यहीं पे दो हो जाएँगे, बट इन केस अगर नहीं आता किसी बच्चे को लिखने के लिए तो आपके पास तीसरा ऑप्शन है कि आप आर्टिकल लिख लो। देखो आर्टिकल और रिपोर्ट राइटिंग में इतना कुछ खास फ़र्क नहीं होता, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आर्टिकल रिपोर्ट राइटिंग में सिर्फ डिफरेंस क्या होता है, रिपोर्ट राइटिंग में आपको वो चीज़ें लिखनी होती हैं जो हो गई हैं, है ना, जो हो चुकी हैं, और उनके सारे डेटा आपने जो भी कलेक्ट किया है वो सब आप रिपोर्ट राइटिंग में डालते हो। फॉर्मेट दोनों का सेम ही होता है। और आर्टिकल राइटिंग में क्या होता है, आपको एक टॉपिक दिया जाता है, उसकी आपको चीज़ें लिखनी होती हैं, बस इतना सा डिफरेंस है। वही आर्टिकल राइटिंग में भी आपको हेडिंग डालनी है और बाई लाइन डालनी है। क्वेश्चन है आपका कि भाई एक आर्टिकल लिखना है न्यूज़पेपर के लिए, किस पे, इंटरनेशनल योगा डे पे। आपका नाम है, लड़का है तो मोहन, लड़की है तो मेनका। तो वही आपने टॉपिक डाला, बाई लाइन डाली। अब यहाँ पे इंटरनेशनल योगा डे के बारे में आपको लिखना है, सिंपल सा एक पैराग्राफ।
The International Yoga Day is celebrated with various events and activities worldwide. Yoga sessions are organized in parks, schools and community centers to encourage people to practice yoga and experience its benefits. Seminars, workshops and conferences are held to educate people about the importance of yoga in maintaining a healthy lifestyle. International yoga day जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है, उसमें काफ़ी सारे इवेंट्स और एक्टिविटीज़ होती हैं। योगा सेशंस ऑर्गेनाइज किए जाते हैं पार्क्स में, स्कूल्स में, कम्युनिटी सेंटर्स में, जो बढ़ावा देते हैं लोगों को योगा करने के लिए, है ना, उसके बारे में बताने के लिए, उसके बेनिफिट्स बताने के लिए। सेमिनार्स होते हैं, वर्कशॉप्स होती हैं, कॉन्फ्रेंसेज होती हैं, लोगों को एजुकेट करने के लिए, इन चीज़ों के बारे में, हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाने के लिए इनकरेज किया जाता है। Cultural programs and performances showcasing the diversity of yoga are also organized to celebrate the day. ठीक है, बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स भी किए जाते हैं जिसमें दिखाया जाता है कि योगा कितने तरीके का होता है, क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, क्या इंपॉर्टेंस है, ये सारी चीज़ें दिखाई जाती हैं। The ancient practice of yoga and its significance in promoting physical, mental and spiritual well-being, it had a significant impact in raising awareness about the benefits of yoga worldwide and has encouraged people to adopt yoga as a part of their daily routine. इससे लोगों को काफ़ी बढ़ावा मिलता है और लोग इसको अपने डेली रूटीन में यूज़ करना भी स्टार्ट करते हैं। The day is a reminder that yoga is not just a physical exercise but a holistic approach to health that can help us lead a happy and fulfilling life. ये जो दिन है ये किस लिए याद किया जाता है, जिससे लोगों को ये पता चले कि योगा सिर्फ एक फिजिकल एक्सरसाइज नहीं है बल्कि ये आपकी हेल्थ के लिए एक बहुत अच्छा अप्रोच है और आपके माइंड के लिए भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो इस तरीके से आपको एक आर्टिकल लिखना होता है। बस यहाँ पे सेम इसी तरीके से रिपोर्ट राइटिंग भी होती है, बस रिपोर्ट राइटिंग में आपको फैक्ट्स और डेटा आपने जो कलेक्ट किया होता है वो लिखना होता है और सारी चीज़ें पास्ट टेंस में चलती हैं, इतना ध्यान रखना है। ठीक है, तो यहाँ पे तीनों में से दो आपको अटेम्प्ट करने हैं। उसके बाद आपका सेक्शन सी है। सेक्शन सी में आपके क्या होते हैं, लिटरेचर वाले क्वेश्चन एंड आंसर्स होते हैं। इसमें भी आपके I guess पांच क्वेश्चन होते हैं जिसमें से आपको सिर्फ तीन अटेम्प्ट करने होते हैं। तो यहाँ पर भी देखो तीन अटेम्प्ट करने हैं, तीन तीन मार्क का एक क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन नंबर देखो फर्स्ट क्या है, what was Franz expected to be prepared with for school that day. उस दिन फ्रांस को क्या चीज़ प्रिपेयर करनी थी, मतलब क्या चीज़, अ, एक्सपेक्टेड थी कि फ्रांस प्रिपेयर करके आए, सारे बच्चों से थी। तो Franz was expected to be prepared for school that day with his lessons on participles. M Hamel, his French teacher, had announced that he would question the class on participles, but poor Franz didn't know even the first word about them that day. ठीक है, तो फ्रांस जो है उसको क्या चीज़ उससे आशा की गई थी कि भाई वो, अ, पार्टिसिपल्स के बारे में पढ़कर आए। एम एम एल जो उनके फ्रेंच टीचर थे उन्होंने बोला था क्लास में कि वो पार्टिसिपल्स के बारे में पूछेंगे क्लास में, लेकिन बेचारे फ्रांस को तो एक पहला वर्ड भी नहीं आता था पार्टिसिपल्स के बारे में। ठीक है, ये क्वेश्चन आपका एनसीईआरटी में भी था और ये मैंने आपको इंपॉर्टेंट वाले में भी कराया हुआ है। What was on a sale on the road side stand? Road side stand पे किस चीज़ की सेल लगी हुई थी, ये क्वेश्चन भी आपका आया हुआ है। किस तरीके से आया हुआ है कि भाई रोड साइड स्टैंड में क्या-क्या चीज़ें लगी हुई थी। तो देखो क्वेश्चन अलग-अलग हो सकता है लेकिन उसका आंसर वही होता है कि the road side stand offers ordinary things, things for sale like wild berries and golden gourds. ठीक है, नॉर्मल सी साधारण सी चीज़ें लगी हुई थी वहाँ पर सेल में, wild berries और golden gourds. The people who run this stand hope for city money so that they may also prosper. ठीक है, जो लोग ये स्टैंड चलाते हैं वो क्या चाहते थे, थोड़ा पैसा कमाना है ताकि वो भी जो है खुश रह सकें। There is a news that their land will be bought by the government. The so called good doers and greedy people exploit them. तो इस तरीके से आपको यहाँ पर इसका आंसर करना है। Who was Rajkumar Shukla? Why is he described as being resolute? Rajkumar Shukla क्यों थे और उनको एक दृढ़ इंसान, एक पक्का कहते हैं ना जिसने मतलब अपनी हिम्मत नहीं छोड़ी, ऐसा इंसान क्यों बोला जाता है? तो ये देखो, ये क्वेश्चन भी आपका एनसीईआरटी में भी था और ये इंपॉर्टेंट में भी करवाया है मैंने। Rajkumar Shukla is described as being resolute because even after being told about the prior engagements of Gandhi at Kanpur and other parts across the country, he does not quit. He continues to accompany Gandhi everywhere. तो आप उसमें से अगर आपको वो वाला याद हो गया तो आप वो वाला लिख सकते हो, अदरवाइज इस तरीके से भी लिख सकते हो कि भाई उनको रेजोल्यूट इसलिए बोला गया क्योंकि उन्हें पता था कि गांधी जी कहाँ कहाँ जाएंगे, उनको बहुत समय लगेगा, फिर भी उन्होंने होप नहीं छोड़ी, उन्होंने क्विट नहीं किया, उन्होंने हर जगह गांधी जी के साथ वो गए ताकि गांधी जी जो हैं फाइनली फ्री होके उनके साथ जा सकें। Who is Mister Lamb? Why does he have a tin leg? Mister Lamb कौन है ये बताना है और उनका एक लेग टिन का क्यों था वो बताना है। तो Mister Lamb is an old man who lived in a big house with a huge and beautiful garden. He had lost one of his legs due to a bomb explosion and it had now been replaced with a tin leg. तो मिस्टर लैम्ब जो एक बूढ़े आदमी जो अकेले रहते थे इतने बड़े सारे घर में जिसमें एक गार्डन भी था, उनका जो एक लेग है वो कैसे क्या हो गया था, बॉम्ब एक्सप्लोजन में उड़ गया था और अब उसकी जगह एक टिन लेग है। He like to talk to people and make them his friends and so he kept the gates of his garden always open. उन्हें लोगों से बात करना पसंद है, दोस्त बनाना पसंद है और इसलिए वो हमेशा अपने गार्डन का दरवाज़ा ओपन रखते थे लोगों के लिए। How much money did the old crofter has in his pouch? How did he earn that? जो ओल्ड क्रॉफ्टर था उसके पास कितने पैसे थे उसके पाउच में और उसने वो कैसे कमाए थे? तो the crofter had told the peddler that by supplying his cow's milk to the creamery he had received 30 kronor in payment. तो क्रॉफ्टर ने जो है वो पेडलर को बताया था कि भाई वो उनकी गाय का जो दूध है वो जब क्रीमरी में सप्लाई करते हैं तो उससे उन्होंने इस मंथ कितने थर्टी क्रोनर जो है कमाए हैं पेमेंट में। ठीक है, तो ये पांच क्वेश्चन है, इस पांच में से आपको सिर्फ तीन अटेम्प्ट करने हैं और इसी के साथ हमारी जो आज का जो ये पेपर है वो पूरा यहाँ कंप्लीट होता है। तो सारी चीज़ें ध्यान रखनी है आपको, जो मैंने बताई हैं एमसीक्यूज़ वाली में भी, वो भी ध्यान रखना। यहाँ पर भी ध्यान रखना कि क्वेश्चन ट्रिकी आ सकते हैं, लेकिन स्टोरी तो सेम ही रहेगी ना, और अगर स्टोरी अच्छे से आती है तो कोई दिक्कत नहीं आएगी कोई भी क्वेश्चन आंसर्स करने में। ठीक है, तो बहुत ईजी पेपर है, बहुत ही ईजी पेपर है, बहुत अच्छे मार्क्स आप ला सकते हो। बस थोड़ी सी अच्छी मेहनत कर लो, प्रिपरेशन अच्छी कर लो और कोई दिक्कत नहीं होगी। तो all the very best to you all. मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट बोर्ड के पेपर के साथ। तब तक के लिए this is Madiha Khan signing off right now. Bye bye and have a nice day.